डियर स्टूडेंट्स, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का DREAM CLASSES में। और आज से एक बहुत ही शानदार मैराथन की शुरुआत कर रहे हैं जिसमें हम आपको 10 सवाल लेकर आएंगे और उन सवालों को एक ट्रिक के माध्यम से सॉल्व करेंगे। शुरुआत हम नंबर सिस्टम से करेंगे, ट्रिक बाय ट्रिक ये मैराथन चलते रहेगा और ये क्लास आपके लिए बहुत ही बेहतरीन होगा क्योंकि यहाँ से जो भी सवाल हम करेंगे वो बिल्कुल ट्रिकली रहेगा और ये सभी सवाल, ये सभी प्रश्न हर एग्जाम के लिए, आगामी सभी परीक्षाओं के लिए रामबाण होने वाला है। तो चलिए, ये सभी विद्यार्थियों के लिए एक बहुत ही स्पेशल मैराथन आज से हम शुरू कर रहे हैं नंबर सिस्टम। और ये पहला क्लास, पहला ट्रिक जो आपके स्क्रीन के ऊपर है, कुछ संख्याओं के योग्य पर आधारित है। सवाल क्या है भाई, देख लीजिए आपके स्क्रीन पे आ चुका है। एक कॉमा दो कॉमा तीन कॉमा, ये सब नेचुरल नंबर है, प्राकृतिक संख्याएं हैं। एक दो तीन चार पाँच छः और डॉट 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 सात सिक्सटी साठ तक गया है। और इनका योग मतलब एक से साठ तक को जोड़ने पर योग्य क्या आएगा ये हमें बताना है। तो देखिए, ऐसे प्रश्नों को सॉल्यूशन तो हम करेंगे करेंगे, लेकिन एक बहुत ही शानदार ट्रिक यूज किया जाता है इन सब प्रश्नों के लिए। ऐसे प्रश्न एग्जाम में बहुत देखने को मिला है और इस ट्रिक के माध्यम से जो मैं आपको बता रहा हूँ, एक दो तीन चार सब कॉमा में है और डॉट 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 वो सिक्सटी तक गया है। इन सभी को के योग्य का मान क्या आएगा ये जानना है। तो याद रखिएगा कि इसका एक ट्रिक होता है, प्रथम प्लस अंतिम, प्रथम प्लस अंतिम और डिवाइडेड बाई टू, क्योंकि देखिए सभी के बीच का अंतर जो है वो बिल्कुल समान है, एक दो तीन चार पांच छह ऐसे साठ तक। अगर सिर्फ इतना करके हम छोड़ देते हैं तो यहां से संख्याओं का औसत निकल जाएगा। लेकिन यहां ध्यान दीजिए कि ये औसत का नहीं, ये योग्य की बात कर रहा है। और जब योग्य बोले तो बस कुछ नहीं, उसमें आप जो संख्या है उस संख्या से गुणा कर दीजिए, बस सिंपल। अगर औसत रहता तो इसकी कोई आवश्यकता नहीं थी, अगर औसत के जगह योग्य है तो आप संख्या से गुणा कर दीजिए। तो आप बताइए कि अब बात करें सॉल्यूशन की, तो बताइए पहली संख्या कौन सी है? कहेंगे सर प्रथम संख्या एक है, अंतिम संख्या साठ है, डिवाइडेड बाई टू और मल्टीप्लाई बाई संख्या। अब एक से साठ में कितनी संख्या है? एक दो तीन चार पांच छह, साठ संख्या है, तो मल्टीप्लाई बाई संख्या यानी सिक्सटी, ठीक है। तो साठ जोड़ एक आपका हो जाएगा इकसठ, इकसठ बटे दो गुने साठ, क्या होगा भाई? इकसठ बटे दो, ठीक है ना, इकसठ बटे दो गुने साठ करेंगे तो ये आपको तीस बार में कट जाएगा और छह तिया अठारह, अठारह सौ, छह तिया अठारह और तीन एकम तीन, अठारह सौ तीस बना कर देगा। और ये अठारह सौ तीस पहले ही नंबर में ऑप्शन में उत्तर है। और इसी तरह से याद रखिएगा, ये ट्रिक याद रहे, प्रथम प्लस अंतिम और डिवाइडेड बाई टू करेंगे तो हमें संख्याओं का औसत प्राप्त होगा। लेकिन हमें तो औसत चाहिए नहीं, हमें तो चाहिए संख्याओं का योग्य। तो योग्य निकालने के लिए आपको जितनी संख्या होगी, साठ है तो साठ, दस रहेगा तो दस, बीस रहेगा तो बीस, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग हमें संख्या से गुणा करना पड़ेगा।
उम्मीद है उम्मीद है कि ये ट्रिक आपके लिए एकदम अद्भुत रहा होगा। इसके ऊपर हम 10 सवाल, क्योंकि देखिए आप जिस मैराथन की हमने शुरुआत की इसमें क्या लिखा हुआ है, टॉप 10 अहम सवाल, यानी 10 सबसे अहम सवाल और नंबर सिस्टम, ठीक है ना। और इसी टॉपिक के ऊपर 10 सवाल जो सबसे बेहतरीन, जो एग्जाम के लिए सबसे इंपॉर्टेंट होने वाला है, उन 10 सवालों को हम करेंगे। और यहां पर मैंने मेंशन कर दिया है भाई कि वो जो सवाल होंगे वो उसमें पूरा पूरा कॉन्सेप्ट रहेगा और एकदम शॉर्ट मेथड से बनाएंगे। और जैसा कि आप डेमो देख रहे हैं, पहला ही सवाल जिसमें हमने आपको बेसिक के साथ शॉर्ट मेथड भी दिया। अभी देखिए दो चार छह आठ डॉट डॉट डॉट, ये डॉट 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 होना चाहिए था, ठीक है, सवाल ऐसे होना चाहिए था। चलिए सवाल को हम सही कर देते हैं, दो चार छः आठ डॉट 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 कहां तक जाएगा, अस्सी तक का योग, ऐसे प्रश्न होना चाहिए था। खैर कोई बात नहीं, मैंने लिख दिया है, ये आपका एक्चुअल सवाल है। तो मैंने अभी अभी सॉल्यूशन की बात की है कि मैंने अभी अभी आपको बोला है कि एक ट्रिक यूज करना है, और ट्रिक में क्या है भाई, प्रथम प्लस अंतिम, प्रथम प्लस अंतिम डिवाइडेड बाई टू और मल्टीप्लाई बाई जितनी संख्याएं होगी उससे गुना करेंगे। तो पहली संख्या तो साक्षात हमें दिख रहा है कि सर पहली संख्या शुरुआत दो से हुई, अंतिम संख्या अंत अस्सी पर हुआ, डिवाइडेड बाई टू। अब गुणे संख्या, अब सबको कंफ्यूजन हो गया कि सर संख्या कितना होगा, अस्सी होगा क्या। थोड़ा सा सुनिए, समझिए इस चीज को। आपको यहां पर ऑड और इवन का बात हो गया, मतलब सम और विषम। ये आपको सम संख्याएं दिख रहा है, दो के बाद चार, चार के बाद छह, छह के बाद आठ, और ऐसे करके डॉट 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 अस्सी तक गए। तो आपको पता है कि आपको शुरू से लेकर अस्सी तक चलना है। अगर अस्सी तक में आपको पता होना चाहिए कि सम और विषम की बात हो, संख्याएं अस्सी है ये मुझे भी पता है, हम कहे कहां तक, दो से लेकर अस्सी तक, क्योंकि सम संख्या दो से शुरू होती है, एक से नहीं होता है। तो हम दो चार छह आठ करते करते अस्सी तक पहुंचे, तो हमको पता है कि आधी सम होता है और आधा विषम होता है, यानी दो से मतलब शुरू से अस्सी तक चलने में चालीस सम संख्याओं का दर्शन होगा, चालीस विषम संख्या। तो यहां पर आपसे पूछ रहा है संख्या, तो भाई संख्या जो विषम है कहाँ, अगर एक दो तीन चार पांच छह सात आठ रहता और अस्सी तक चलते तब संख्या में अस्सी से गुना करते, लेकिन यहाँ तो सारी सम संख्याएं हैं, तो सम तो चालीस ही है ना और चालीस विषम है, तो सम चालीस होने की बजाय मल्टीप्लाई बाई फोर्टी करेंगे। ये बीस बार में कटेगा, ये अस्सी और दो बेरासी, और बेरासी गुने बीस करेंगे तो बेरासी दूनी होता है एक सौ चौसठ पर एक जीरो, यानी सोलह सौ चालीस जहां दिख रहा है वो आपके प्रश्न का उत्तर होगा जो डी नंबर ऑप्शन में है। उम्मीद है कि एकदम स्पष्ट रूप से आपने ये सीखा होगा कि ये चालीस कहां से आया। क्लियर क्लियर है? आगे बढ़े। आज की क्लास बहुत शानदार होने वाली है और इस ट्रिक, इस मैराथन को हम कभी रोकेंगे नहीं, ये लगातार बढ़ते चलेगा और एक बहुत बड़े लेवल तक लेकर चलेंगे इसको। आज से हमने इस मैराथन की शुरुआत की है, बिल्कुल इसी तरह से बैनर रहेगा, चैप्टर चेंज होगा और यहाँ पर एक सर्कल बनेगा, ट्रिक नंबर एक दो तीन ऐसे करके बनाएंगे, ठीक है। तो खैर ये बात हम आगे करेंगे। आगे देखिए दो चार छह आठ दस डॉट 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 साठ तक का योग क्या कर, ज्ञात करना है। चलिए बात एकदम सिंपल है, हमने अभी अभी बोला है कि प्रथम प्लस अंतिम संख्याओं का योग्य चाहिए, प्रथम प्लस अंतिम बटे दो, और अगर योग्य चाहिए तब गुणा संख्या, अगर औसत चाहिए होता तो संख्या की जरूरत नहीं। तो पहली संख्या दो दिख गया हमें, अंतिम संख्या साठ दिख गया हमें, डिवाइडेड बाई टू और मल्टीप्लाई। देखिए दो चार छह आठ डॉट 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 साठ तक चलिएगा तो एकदम क्लियर है सर जी कि साठ में एक दो से साठ की गिनती में तीस सम संख्या होती है और तीस विषम संख्या होती है, ये बच्चा बच्चा जानता है। तो मल्टीप्लाई बाई सिक्सटी इसलिए नहीं करेंगे क्योंकि एक एक छोड़ छोड़ कर गए ना, तो तीस ही कदम बढ़ाएंगे, साठ कदम। मान लीजिए साठ किलोमीटर चलना है और दो दो किलोमीटर पे रुकाव रहे या फिर दो दो किलोमीटर पे कहीं रुकना रहे तो कितनी बार रुकेंगे, तीस बार रुकेंगे, और एक एक किलोमीटर पर रुकना रहे तो साठ बार रुकेंगे, यानी मल्टीप्लाई बाई थर्टी, और ये आपको पंद्रह बार में काट के देगा, या फिर रहने दीजिए तीस का तीस ही रहने दीजिए, ये बासठ सॉरी साठ और दो बासठ, बासठ बटे दो गुणे तीस करेंगे तो ये इकतीस बार में कटेगा, इकतीस या तिरानवे। संख्याओं का योग्य जो बनाकर देगा वो नौ सौ तीस बना देगा, जो आपके डी नंबर ऑप्शन में आपका उत्तर है। समझ में आ रहा है? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। आप हमारे एप्लीकेशन को जरूर इंस्टॉल करिए, हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एप्लीकेशन का लिंक है, Telegram का लिंक है, इंस्टाग्राम का लिंक है, FACEBOOK PAGE का लिंक है। आपको वहां पे बहुत सारी सोशल मीडिया से आपको बहुत सारा हेल्प मिलेगा, हमारी टीम से बात करने का मौका मिलेगा, हमारे साथ जुड़ने का मौका मिलेगा। एप्लीकेशन पर बहुत अच्छे अच्छे नए नए बैचेज लॉन्च हो रहे हैं, जैसे फाउंडेशन 2.0, एक बार जुड़ के देखिए, बहुत आनंद आएगा, ठीक है ना। उसमें हम आपको मैथ रीजनिंग दोनों हम ही पढ़ाते हुए दिखेंगे। एक बार बस आप जुड़िए, एप्लीकेशन का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, प्ले स्टोर पर भी है, DREAM CLASSES OFFICIAL करके हमारा ऐप है। सवाल है एक तीन पाँच सात डॉट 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 उनहत्तर तक चलेंगे। पहले ये देख लीजिए कि अगर उनहत्तर की बात करें तो देखिए ये संख्याएं जो है ना एक पेयर में होता है, जोड़ा में, तो पेयर में होता है। वैसे तो आपको पता होना चाहिए अगर ये अड़सठ होता, अड़सठ होता तो चौंतीस सम और चौंतीस विषम, क्योंकि हमें एन की वैल्यू प्रॉपर जाननी चाहिए। अगर 69 ना लेकर 68 होता तो 34 ऑड और 34 इवन, ये बात तो आपको स्पष्ट रूप से समझ में आ रहा है। लेकिन अड़सठ की बजाय उनहत्तर है, अड़सठ की बजाय उनहत्तर है, तो एक कौन बढ़ा, विषम संख्या। तो अगर सम की बात करें तो कहेंगे सर सम चौंतीस रहेगा लेकिन उनहत्तर में एक एक्स्ट्रा हो जाएगा क्योंकि पैंतीस हो जाएगा और ये कौन, विषम हो जाएगा। कैसे, मैंने अभी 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 आपको क्लियर किया कि अगर उनहत्तर की बात ना कर कर एक जोड़े में बात की जाए अड़सठ में, तो हम कहेंगे ना चौंतीस सम और चौंतीस विषम, और अगला एक संख्या जुड़ेगा उनहत्तर, एक जुड़ेगा, ठीक है ना, अड़सठ प्लस एक संख्या। तो ये जो जुड़ा 69 जो जुड़ा, ये सम है या विषम है? ऑब्वियसली विषम है। तो ऐसी स्थिति में विषम चौंतीस के बजाय पैंतीस हो जाता है। तो हमें विषम संख्या पर चर्चा हो रहा है तो यन का मान क्या देखेंगे, 35, तो मतलब संख्याओं की संख्या 35 हो जाएगी। तो, तो हमें पता ही है और उसी ट्रिक को हम अप्लाई करेंगे। क्या है भाई, प्रथम तो प्रथम एक है, प्लस अंतिम, अंतिम 69 डिवाइडेड बाई टू गुणे संख्या। अब सर ये कैसी संख्या है, अगर सम होता तो हम चौंतीस ही रहने देते, लेकिन विषम से शुरू हुआ है, विषम पे खत्म हुआ है, इसलिए विषम एक एक्स्ट्रा हो गया, तो आपको संख्याओं की संख्या पैंतीस हो गई। तो यहाँ पर मल्टीप्लाई बाय थर्टी फाइव करेंगे तो उनहत्तर और एक सत्तर, सत्तर बटे दो गुणे पैंतीस करेंगे तो ये आपको पैंतीस बार में कटेगा। पैंतीस गुणे पैंतीस कितना होना चाहिए, पाँच पचे पच्चीस, लास्ट में पाँच होना चाहिए, बारह सौ होना चाहिए, सॉरी बारह सौ पच्चीस, क्योंकि और किसी भी संख्या के अंत में पाँच है नहीं, और पाँच को पाँच से गुना करने पर अंत में पाँच ही आता है। ये बात आपने पहले से सीख रखी होगी। सबको अच्छा लग रहा है, आनंद आ रहा है, बिल्कुल ऐसे ऐसे शानदार ट्रिक्स आप हमसे पढ़ते चलिए, ठीक है। और एक बार आप हमारे साथ जुड़िए, फिर आप देखिएगा कि क्या आनंद हम आपको देते हैं। चलिए वीडियो लाइक और शेयर करिएगा, ठीक है ना। इससे क्या होता है कि जब भी हम दोबारा आपके लिए कुछ नया लेकर आएंगे तो आपको उसका जो है नोटिफिकेशन मिल जाएगा, तो लाइक और शेयर बिल्कुल बनता है। अट्ठाईस, तीस, बत्तीस, चौंतीस, डॉट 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 अस्सी तक का योग चाहिए। चलिए अब देखिए वही चीज बात है कि सर ट्रिक तो पता ही है कि भाई अगर एक क्रम में हो, एक क्रम में होना चाहिए, चाहे वो क्रम एक एक का अंतर हो, दो दो का अंतर हो, एक चार चार का, तभी वो ट्रिक, ये जो ट्रिक मैं अभी तक अप्लाई कर रहा हूँ, चार सवाल मैंने कर दिए, पर मैंने आपको एक चीज बताना भूल, मैं भूल गया कि जो ये जो प्रश्न है एक क्रम में होना चाहिए, एक श्रेणी में, मतलब अंतर हर जगह सेम होना चाहिए। जरूरी नहीं कि एक एक का हो, दो दो, जो भी हो, दस दस का ही अंतर क्यों ना, लेकिन सेम होना चाहिए। तो ऐसे कंडीशन में ट्रिक आपको पता है, संख्याओं का योग्य चाहिए, तो संख्याओं का योग्य ज्ञात करने के लिए ट्रिक होता है प्रथम प्लस अंतिम, ठीक है ना, प्रथम प्लस अंतिम divided by two multiply by संख्या। तो प्रथम तो हमें एकदम साक्षात दिख रहा है ट्वेंटी एट और अंतिम हमें साक्षात दिख रहा है एटी, डिवाइडेड बाई टू दिख गया। लेकिन अब संख्या की समस्या होगी, अगर एक से अस्सी होता तब तो कहते सर चालीस को सम चालीस को विषम, लेकिन समस्या यह है कि एक से शुरुआत कहाँ हुआ, अट्ठाईस से शुरुआत हुआ है। अभी सोचिए अगर एक से अस्सी तक होता, पूरा अस्सी होता, तो चालीस सम और चालीस विषम, यहां तक तो समझ में आ रहा है। लेकिन हमने शुरुआत कर दी अट्ठाईस से, कहां तक नहीं किया, क्योंकि सम है तो छब्बीस तक यूज नहीं किए, छब्बीस तक यूज नहीं किए ना, तो आपने अस्सी में छब्बीस तक का यूज नहीं किया। तो एन का मान ज्ञात करने के लिए संख्या की जगह क्या लिखना होगा, इसके लिए इतना तामझाम कर रहे हैं। अगर एक से अस्सी तक चलता तो हम कहते हैं सर चालीस गो सम संख्या है, एकदम स्पष्ट दिख रहा है ये, कोई दिक्कत नहीं ना, पक्का एकदम। चालीस गो सम संख्या है, चालीस गो विषम संख्या है, लेकिन हम चले कहां से, अट्ठाईस से, तो हमने पिछला कौन सी सम संख्या छोड़ दी, 26 तक की सम संख्याएं छोड़ दी तो 26 में भाई 13 गो सम होता है और 13 गो विषम होता है, ये बच्चा बच्चा जानता है, बताने की जरूरत नहीं। तो 40 सम में हमने 13 सम का यूज नहीं किया और विषम की तो चर्चा ही नहीं थी, तो विषम का तो बात ही नहीं करेंगे। तो हमें संख्या जो मिलेगा वो 40 में 13 घटा दीजिए, मिलेगा 27। फिर से समझिए, अगर शुरू से 80 तक होता तो 40 गो सम 40 गो विषम, लेकिन शुरुआत 28 से हुआ तो हमने पिछली कौन सी सम संख्या तक छोड़ दी, 26 तक यूज नहीं किया। 26 तक में 13 सम और 13 विषम को यूज नहीं किया, विषम तो वैसे भी नहीं यूज हो रहा है, 13 सम यूज नहीं किया। सम 40 था, 40 में 13 नहीं यूज किया तो 27 को यूज किया, यानी ये जो संख्या है संख्या की जगह 27 होगा। अब देखिए ये 80 20 100 108, 108 बटे दो गुणे सत्ताईस करेंगे तो ये चौवन बार में कटेगा, चार गुणे सात लास्ट में आठ आना चाहिए। जी हाँ, चार गुणे सात सच्चक अट्ठाईस, लास्ट में आठ कौन से ऑप्शन में है, यही ऑप्शन है, तो हम चौदह सौ अंठावन कर देंगे। नहीं तो आप कर भी सकते हैं सच्चा सत्ताईस चक अठोतल से आठ, हाथ में रह गया दस, और सत्ताईस पचे पैंतीस से और दस एक सौ पैंतालीस, बिल्कुल सही बात है। चौदह सौ अंठावन आपके प्रश्न का उत्तर। कुछ चीजों को बनाकर नहीं करके डायरेक्ट देख कर भी, मतलब अपना कॉन्सेप्ट लगाकर, अपना दिमाग लगाकर उत्तर कर सकते हैं। सही है, एकदम लग रहा है कि आपका गणित मक्खन होगा। यहां से आज हम 10 से 11 सवाल करेंगे क्योंकि ये टॉप 10 मैराथन है। जित हर बार जब भी लेकर आएंगे 10 से 12 प्रश्न लेकर आएंगे, कभी 8 भी हो सकता है, कभी 10 भी हो सकता है, कभी मतलब एक एवरेज रेंज बता रहे 10 सवाल, और वो 10 का 10 एकदम स्पेशल होगा, आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। एक बार पढ़ लोगे फिर कहोगे कि हाँ क्या शानदार पढ़ाया मैंने आपको। 21 22 23 24 डॉट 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 75 तक। तो ऐसी संख्याओं का योग्य चाहिए, कोई बात नहीं, बिल्कुल करेंगे भाई। अब देखिए योग्य की बात करें, हमने आपको पढ़ा रखा है कि अगर एक श्रेणी में हो और संख्याओं का योग बोले तो प्रथम प्लस अंतिम, प्रथम में 21 है, अंतिम में 75 है, डिवाइडेड बाई 2 करेंगे। अब सवाल है कि सर संख्या कितनी होगी? अगर 1 से 75 तक होता तो 75 संख्या, क्योंकि इसमें सम विषम दोनों एकदम एक एक का अंतर है, 21 22 23 24। अगर 1 से 75 तक होता तो संख्याओं की संख्या 70, टोटल कितने नंबर होते 75। लेकिन हमने शुरुआत करी है 21 से, यानी हमने छोड़ा कहां तक, 20 तक को यूज नहीं किया, तो 75 में 20 गया तो कितना हो गया 55, यानी 55 संख्याओं को हमने प्रयोग में नहीं किया, तो मल्टीप्लाई बाई 55। क्लियर है? तो ये जुटकर हो जाएगा 96, 75 20 95 2, और गुणे 55 करेंगे तो ये 48 बार में कटेगा, आठ पचे चालीस, अंतिम में जीरो किसका है, आठ पचे चालीस, अंतिम में जीरो है 2640।
सोचिए कभी कभी कुछ ना करके भी बहुत कुछ हो जाता है। सोचिए अब इतना लंबा गुना कौन करेगा, लेकिन सबको पता है कि सर अंतिम का अंतिम से गुना होता है, तो आठ पच्चीस चालीस, एक ही संख्या है जिसके अंत में जीरो। अगर दो तीन रहता तो फिर गुना कर लेते बच्चों की तरह, लेकिन उसकी जरूरत नहीं पड़ रही है। कॉन्सेप्ट देखिए कि कितना तगड़ा कॉन्सेप्ट हम आपको दे रहे हैं। इसके बावजूद भी अगर आप आज क्लास को देखते हैं और बिना वीडियो को लाइक किए चल जाते हैं, बिना वीडियो लाइक को, बिना वीडियो को लाइक किए आप चल जाते हैं, तो फिर हमें लगेगा कि भाई हमारे अंदर ही शायद कोई ना कोई कमी रही होगी, इसलिए विद्यार्थी लोगों ने लाइक नहीं किया। और ताबड़तोड़ अगर आप लोगों ने लाइक किया तो अगली क्लास तुरंत आपके लिए लाके रख देंगे आपके स्क्रीन के ऊपर कि लो भाई पढ़ते रहो मांझी द माउंटेन मैन की तरह। तेईस पच्चीस सत्ताईस डॉट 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 इकहत्तर तक का योग चाहिए। चलिए ट्रिक की बात करें, ठीक है, ट्रिक प्रथम, प्रथम तेईस है, अंतिम, अंतिम इकहत्तर है, प्रथम प्लस अंतिम डिवाइडेड बाई टू और गुणे संख्या। सबसे बड़ी समस्या आज के सेशन में यही हो रहा है कि एन का मान क्या रखे, संख्या क्या रखे सर, एम आई राइट? सबसे बड़ी समस्या वही है कि संख्या का मान क्या रखेंगे। प्रथम तो मिल रहा है, अंतिम भी मिल रहा है, डिवाइडेड बाई टू भी कर रहे हैं। अब देखिए अगर एक से इकहत्तर तक की बात करें, इकहत्तर तक की बात करें तो जोड़ा के हिसाब से चला जाता है पैंतीस पैंतीस सत्तर, पैंतीस गो सम होगा लेकिन विषम हो जाएगा छत्तीस गो। क्यों? क्योंकि शुरुआत सारी विषम संख्याएं तो एक से लेकर चलेंगे और इकहत्तर तक चलें, तो शुरुआत भी विषम से खत्म भी विषम पर, तो विषम विषम दो बार होता है, इसलिए सम संख्या पैंतीस ही रहेगा लेकिन विषम संख्या एक बढ़ जाता। अगर सत्तर का रहता, अगर सत्तर रहता तो पैंतीस सम पैंतीस विषम, लेकिन इकहत्तर आया तो इकहत्तरवा क्या, क्या है, विषम है, तो एक उधर जोड़ेगा। बहत्तर रहता तो छत्तीस सम छत्तीस विषम। लेकिन अब समझिएगा कि हमें ये समझ में आ गया कि विषम संख्याएं छत्तीस है। अब आपने शुरुआत करी है तेईस से, तेईस से करी है ना, यानी आपने बाईस तक यूज नहीं किया, यानी ग्यारह सम और ग्यारह विषम को यूज नहीं किया, तो सम तो वैसे भी नहीं यूज हुआ, विषम कितना नहीं यूज हुआ। तो कहेंगे सर संख्या जो होगा जिसमें आप विषम का मान छत्तीस ले रहे थे एक से इकहत्तर तक, जिसमें हमने बाईस तक यूज नहीं किया, जिसमें ग्यारह सम और ग्यारह विषम, तो ग्यारह विषम संख्याओं को यूज नहीं किया तो छत्तीस में ग्यारह घटेगा, तो संख्या जो होगा वो ट्वेंटी फाइव आएगा। देख लीजिए, तो ये आपको सत्तर बीस नब्बे चार चौरानवे, चौरानवे बटे दो गुणे पच्चीस करेंगे, ये सैंतालीस दूनी चौरानवे होगा, लास्ट में सात गुणे पाँच, सात पच्चे पैंतीस, इसके अंत में पाँच। अब देखिए समस्या आ गया कि सर सात पच्चे पैंतीस पाँच यहाँ भी पाँच वहां भी, तो अब ऐसे कंडीशन में आपको forty seven multiply by twenty five करना होगा। तो सात पच्चे पैंतीस के पाँच, हाथ में रहा तीन, पाँच चक बीस, तीन तेईस और सैंतालीस दूनी चौरानवे, तो ये आपको पाँच चार तीन सात।
और नौ दो ग्यारह, ग्यारह सौ पचहत्तर, one one seven five is the correct answer होगा। और ये one one seven five B number option में आपको दिख रहा है। उम्मीद है कि यहाँ तक आप एकदम बिल्कुल अच्छे ढंग से सीख पा रहे हैं, ताकि आपको लगे कि इन फ्यूचर ऐसे प्रश्न अगर कभी भी किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछ लिया जाए तो बन जाना है वहां पे मांझी द माउंटेन मैन और बना देना है ऐसे प्रश्नों को हल। हाँ, ये सवाल बड़ा ही ट्रेंडिंग में आजकल चल रहा है, बहुत पूछता है नंबर सिस्टम में, ठीक है, और एवरेज में भी ऐसे प्रश्न पूछे गए हैं बहुत बार, तो हम चाहते हैं कि इसको अच्छे से बनाए। तीन के प्रथम दस गुणजों का औसत, तो देखिए तीन के प्रथम दस गुणज, आप इसको दो दो तरीके से सॉल्व कर सकते, करने का तो मैं चार तरीके से कर दूं, पर आपके लिए दो सफिशियंट रहेगा। तीन के प्रथम दस गुणज मतलब समझ रहे हैं, तीन का टेबल पढ़ना है दस बार, तीन के प्रथम दस गुणज, तो ऐसे कर सकते हैं तीन छ नौ बारह डॉट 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 दस बार पढ़ेंगे तो तीन दही के तीस। ये तरीका, एक और तरीका है, ये भी बताएंगे हम आपको थोड़ी देर में। कह रहे हैं तीन के प्रथम दस गुणजों का योग, योग्य बोल रहा है ना, तो तीन छह नौ बारह, और तीन का पहाड़ा कितने बार, जितने गुणज बोले उतना बार पहाड़ा, तो तीन का पहाड़ा दस बार पढ़ेंगे तो तीस आएगा, ठीक है। अब इनका योग्य चाहिए, योग्य के लिए हमने अभी अभी पढ़ा है प्रथम प्लस अंतिम डिवाइडेड बाई टू और गुने संख्या, कितने गुना, दस गुना तो संख्या दस होगा, तीस और तीन तैतीस, तैतीस बटे दो गुने दस करेंगे ना तो ये पांच बार में कटेगा, तीस पचे डेढ़ सौ, तीन पचे पंद्रह, एक सौ पैंसठ। एक तरीका ये हुआ आंसर करने का। एक होता है सॉल्यूशन में सेकेंड मेथड याद रखिएगा, ठीक है। सेकेंड मेथड है के के प्रथम एन गुणज, एन गुणजों का योग्य, ये फॉर्मूला याद रखिएगा, इन फ्यूचर कभी भी काम आएगा। के के प्रथम एन गुणजों का योग बराबर फॉर्मूला होता है k into n plus one by two, ठीक है, k into n plus one by two. K का मान क्या, के किसके गुणज, तो तीन के गुणज, तो के का मान तीन होगा, गुने कितने गुणज, दस गुणज, तो एन का मान दस प्लस एक बटे दो, तो ये आपको हो जाएगा k into n plus one by two, तीन के प्रथम दस गुणजों का औसत। अच्छा योग्य बोल रहा है ना, सॉरी सॉरी सॉरी, योग्य बोल रहा है तो योग्य बोल रहा है तो ऐसे कंडीशन में इतना करने के बाद दस गुना है तो मल्टीप्लाई बाई टेन कर देंगे, ठीक है। हालांकि इसकी जरूरत ही नहीं पड़ेगी। के का मान तीन गुने दस प्लस एक ग्यारह बटे दो करेंगे, ठीक है, और इंटू टेन करेंगे, इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी। तैतीस बटे दो।
तैतीस बटे दो गुणे दस करेंगे तो ये पांच बार में तैतीस पचे एक सौ पैंसठ आएगा। हमें लग रहा है कि ये तरीका सबसे बेस्ट है जो मैंने आपको इधर वाला फार्मूला के चक्कर में जाना नहीं है। मुझे भी लगा ये क्या हो गया, फिर मुझे ध्यान है अच्छा ये तो योग्य ज्ञात करने के लिए कह रहा था। एक बार सब लोग बताइए कमेंट करके नीचे, समझ में आ रहा है? ऐसे प्रश्न अगर एग्जाम में कभी भी पूछा जाए, कभी भी किसी भी परिस्थिति में, कोई भी एग्जामिनेशन हॉल में अगर, सॉरी कोई भी एग्जाम में अगर आ जाए तो हमें नहीं लगता है कि आप इसको छोड़ोगे, नहीं? हाँ चलिए दो तीन सवाल और अच्छे अच्छे सवाल है। छह के प्रथम अठारह गुणज, छह के प्रथम अठारह गुणज में देखिए गुणजों का योग्य चाहिए, बहुत ही सिंपल सवाल है। छह के अठारह गुना, छह बारह अठारह, और छह का पहाड़ा आपको अठारह बार पढ़ना है, तो अठारह चक नब्बे, अठारह छक अठहत्तर से, यही है ना इनका योग्य चेहरा है। छह के प्रथम अठारह गुना, तो छह का पहाड़ा अठारह बार कर देंगे, छह दूनी बारह, छह तीन अठारह, डॉट डॉट डॉट, अठारह बार पढ़ेंगे तो अठारह छक अठहत्तर से हो गया एक सौ आठ। तो इनका योग्य चाहिए तो हमको ट्रिक पता है, प्रथम प्लस अंतिम डिवाइडेड बाई टू, और कितने गुना है भाई, अठारह गुना है, तो मल्टीप्लाई बाई अठारह। ये नौ बार में कट गया, ये आपको जुटकर आएगा एक सौ चौदह और गुने नौ करेंगे तो चौदह नमा एक सौ छब्बीस, नौ सौ दस सौ छब्बीस, वन जीरो टू सिक्स, ठीक है। चौदह नमा एक सौ छब्बीस होता है एक सौ छब्बीस, और सौ गुने नौ, नौ सौ, नौ सौ प्लस एक सौ छब्बीस, दस सौ छब्बीस, ये आपके प्रश्न का करेक्ट। एकदम मांझी द माउंटेन मैन बनना है, एकदम फटाफट उत्तर करते चलेंगे। बढ़े आगे, कोई दिक्कत बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। ऐसे प्रश्न जब आ जाए ना तो छोड़ना ही नहीं है भाई। छत्तीस, बयालीस, अड़तालीस, नब्बे, छियानवे का योग चाहिए। देखिए ऐसे प्रश्न को ऑलरेडी अभी हम पढ़ा चुके हैं, ठीक है, कि भाई ऐसे प्रश्न हो तो योग्य कैसे निकाला जाता है, प्रथम प्लस अंतिम डिवाइडेड बाई टू और इंटू एन। अब एन की बात करें, अगर देखिए छः छः का गैपिंग है, छत्तीस छः बयालीस, बयालीस छः अड़तालीस, अड़तालीस छः, जो भी है, ऐसे करते करते नब्बे और छियानवे, यानी छः छः का गैपिंग है। तो आप ये देखिए कि छियानवे तक में अगर छः छः का गैपिंग हो तो संख्याएं कितना पॉसिबल है, सोलह, छियानवे है ना। अब दो दो का तो गैपिंग है नहीं कि कहेंगे सर अड़तालीस को सम अड़तालीस को विषम, यहाँ तो छत्तीस छः बयालीस, बयालीस छः अड़तालीस, अब चौवन, साठ, छियासठ, बहत्तर ऐसे होते जाता। तो छियानवे तक में, शुरू से छियानवे तक, छियानवे तक में अगर छः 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 की गैपिंग हो तो संख्याएं कितनी होगी, सोलह। लेकिन हम शुरुआत कहाँ तक कर रहे हैं, छत्तीस से शुरुआत की, तो छः बारह अठारह चौबीस तीस, पांच संख्या हमने यूज नहीं किया, छः बारह, छः का पाड़ा पड़ी, छः कम छः, छः दूनी बारह, छः तीन अठारह, छः चौबीस, चौबीस छत्तीस, यानी सोलह में से हमने पांच संख्या यूज नहीं किया, तो संख्याओं का जो मान होगा, जो संख्या होगा वो ग्यारह होगा। तो एन का मान क्या करेंगे, ग्यारह रख देंगे। तो भाई नब्बे तीस एक सौ बीस और बारह नब्बे तीस एक सौ बीस बारह एक सौ बत्तीस बटे दो और गुने ग्यारह करेंगे तो ये छः दूनी बारह, छः दूनी बारह, छियासठ देंगे छः सौ साठ और छियासठ सात सौ छब्बीस के आसपास आएगा आपको। बिल्कुल सही बात है। तो आपके प्रश्न का उत्तर क्या होगा? सेवन टू सिक्स हो गया। क्या इतनी सी बात आप सभी को समझ में आ रहा है? गणित हो रहा है मक्खन, बताएं आप लोग, ताकि अगले प्रश्न को आपके स्क्रीन पे रखा जाए। बोलो भाई, समझ में आ रहा है? करें ready for the next question. चलिए अगला सवाल, ये कैसे आया? कहेंगे सर छः छः का, छः छः का गैपिंग है तो छः छः का टेबल अगर छियानवे तक जाने के लिए छियानवे बटे छः करेंगे, सोलह संख्या होनी चाहिए, लेकिन हमने शुरुआत की छत्तीस से, तो कौन छोड़ा? छः बारह अठारह चौबीस तीस, पांच संख्या हमने छोड़ दिया तो सोलह में से पांच घटा दिए, एन का मान ग्यारह। देखिए ग्यारह यहाँ से यहाँ तक तो सवाल ही है डियर। सवाल क्या कह रहे हैं? ग्यारह सौ, एक सौ बीस, एक सौ पैंतीस, डेढ़ सौ, छः सौ। तो आप देखिए सिंपल बात है, इनका योग्य चाहिए, हमको ट्रिक पता है, प्रथम प्लस अंतिम, अंतिम 600 डिवाइडेड बाई टू और गुने संख्या चाहिए, सबसे बड़ी बात यह है। तो आप ये देखिए 120 के बाद 135 है और 135 के बाद 150, गैप कितना का है? 15 का गैप है। अगर शुरू से चलते तो 600 संख्या में अगर 15-15 का गैप हो तो 15 चक चालीस, संख्याओं का मान कितना होना चाहिए? 40। लेकिन हम शुरू से चले कहाँ, हम तो 120 से चले। सिंपल समझिए, एक बार फिर से मैं समझाता हूँ। 600 तक का योग चाहिए और गैप कितने कितने का है? 15 का, 15 चक साठ, यानी ऐसे में संख्याओं का मान 40 होना चाहिए। लेकिन हमने छोड़ा कौन? 120 तक, 120 से हमने यूज किया तो 15 एकम 15 दूनी 30 या 45 चौके 60, नहीं ऐसे पढ़ते हैं ना हम लोग, 15 चक साठ, पंद्रह पचे पचहत्तर, पंद्रह छक नब्बे, पंद्रह सते एक सौ पाँच, एक सौ पाँच तक हमने यूज नहीं किया, सीधे हमने पंद्रह अट्ठी एक सौ बीस का यूज किया, वन टू जीरो। तो पंद्रह अट्ठी एक सौ बीस मतलब आठवीं संख्या से लेकर हम चालीसवीं संख्या तक गए, हमने एक से सात यूज नहीं किया, यानी चालीस में सात घटा दीजिए, यानी जो संख्याओं का मान होगा वो तैतीस ही होगा, और यहाँ मल्टीप्लाई बाई थर्टी थ्री करेंगे, ये हो जाएगा सात सौ बीस, सात सौ बीस बटे दो गुणे तैतीस करेंगे तो ये छत्तीस दूनी बहत्तर, तीन सौ साठ और छह तीन अठारह, अंतिम में आठ आना चाहिए, अंतिम में आठ है ग्यारह हजार आठ सौ अस्सी। आप कैलकुलेट करके देख लीजिएगा, हमारा तजुर्बा कहता है कि गलत उत्तर नहीं, क्योंकि अंत में छह है और इधर तीन है, तो छह तीन अठारह, लास्ट में आठ और कहीं भी नहीं है, लास्ट में उधर नौ है। तो ये आज का ये पहला ट्रिक, पहली क्लास जो आपके लिए बहुत सुपर डुपर रही होगी। वीडियो लाइक शेयर किए हुए बिल्कुल मत जाइएगा, और आप चाहते हैं कि ये मैराथन कंटिन्यू चले दस दस सवालों का, ये दस सवाल आपके लिए एक गोल्डन टाइम रहेगा जब हम इसको पढ़ाएंगे, तो एक बेहतरीन मैराथन जिसमें आपको ऐसा फील होगा कि लगता है सर से दो घंटे से पढ़ रहे थे, ऐसा फील होगा, मतलब पता ही नहीं चलेगा कब ये दस सवाल हो गए और कब आपने एक बहुत बेहतरीन टॉपिक हमसे सीख लिया। लाइक शेयर करिएगा, कमेंट करिएगा और हमारे एप्लीकेशन को जरूर इंस्टॉल करिएगा। वहां पे हम पूरी किताब फ्री में दे रहे हैं, ये वाली पीडीएफ के रूप में। अगर आपको ये बुक, क्योंकि ये सारे ट्रिक यहीं से हैं डियर, ये सारे ट्रिक्स जो है ना इसमें मिलेंगे आपको। जब ये किताब की पीडीएफ आप डाउनलोड करके पढ़ोगे, इस पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए कुछ नहीं, बस ऐप को इंस्टॉल करना है DREAM Classes Official, और नोट्स वाले सेक्शन में जाकर देखिए ब्रह्मास्त्र 2.0 करके। देखिए बुक का नाम क्या है भाई, ब्रह्मास्त्र 2.0। तो आप ब्रह्मास्त्र 2.0 में जाकर देखिए, आपको सारा पीडीएफ चैप्टर वाइज मिल जाएगा। फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड करिए, जिरोक्स कराइए और आनंद लेकर पढ़िए। ओके, चल my dear students, number system से रिलेटेड एक और वायरल ट्रिक हम आपके लिए लेकर आ चुके हैं, संख्या के वर्गों के योग्य पर आधारित कुछ सवाल। और यकीन मानिए यहां से हमेशा सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं और ज्यादातर विद्यार्थियों से सवाल छूट जाता है। आज के बाद ये समस्या आपके साथ नहीं होगी, क्योंकि हम इसका एक रामबाण ट्रिक लेकर आए हैं। और देखिए नंबर सिस्टम में कैसा सवाल है, एक का स्क्वायर जोड़ दो का स्क्वायर जोड़ तीन का, देखते के साथ ही लगा होगा। हाँ सर, ऐसे प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं और ऐसे प्रश्न छूटते भी हैं, लेकिन आज के बाद नहीं छूटेगा, क्योंकि एक रामबाण ट्रिक देने वाले कह रहे एक से अस्सी तक के संख्या के वर्गों का योग। ये सभी कैसी संख्या है, नेचुरल नंबर है, प्राकृत संख्या है, गिनती की सभी संख्याओं को नेचुरल नंबर कहा जाता है। तो ऐसे प्रश्नों का एक शानदार ट्रिक याद रखिएगा कि प्राकृत संख्या के, एकदम ट्रिक पे बनाना है, ठीक है ना, प्राकृत संख्या के, प्राकृत संख्या के वर्गों का योग। कहिए सर वर्गों का क्यों लिखे, देखिए सब में स्क्वायर लगा हुआ है, मतलब एक का स्क्वायर जोड़ दो का स्क्वायर जोड़ तीन का स्क्वायर डॉट डॉट डॉट, हम अस्सी तक चल गए। तो एक से अस्सी तक जितनी भी संख्या है उनके वर्गों का योग याद करना है। तो एकदम सिंपल सा ट्रिक है, फॉर्मूला याद रखिएगा, n into n plus one into two n plus one by six. ये फॉर्मूला एक बार लगाइएगा, आपसे सवाल नहीं छूटेगा। अब कहेंगे सर n का मान, सिंपल बात है, एक से अस्सी तक गए तो n का मान अस्सी लिखेंगे, गुना अस्सी जोड़ एक होता है इक्यासी, गुने टू एन, अस्सी दूनी एक सौ साठ में एक जोड़ेंगे एक सौ इकसठ बटे छः। अब देखिए सिंपल बात है, काटा पीटी तो करेंगे, दो तिया छः, चालीस दूनी अस्सी, अब ये तीन से कटेगा सत्ताईस तिया नहीं, सत्ताईस तिया इक्यासी, ठीक है ना। तो अब इनको ऊपर तो कट गया, अब चालीस गुने सत्ताईस गुने एक सौ इकसठ करने के बाद आपको जो संख्या प्राप्त होगा वो प्राप्त होगा सत्रह अड़तीस अस्सी, और ये सत्रह अड़तीस अस्सी जो है वो आपके बी नंबर ऑप्शन में है। और उम्मीद है कि पहले ही सवाल में मैंने आपकी आंखें खोल दी है कि सर इतना SHORT TRICK, अब जब मुझे याद है मैंने बिना देखे एक सांस में लिख दिया कि n into n plus one into two n plus one by six, तो आप भी याद कर सकते हो। इससे रिलेटेड कुछ ऐसे सवाल जो कंफ्यूजन वाले होते हैं वो आज हम क्लियर कर देंगे, ये तो नॉर्मल सवाल है। अब देखिए एक हुआ, एक मैं अपने मन से लेता हूं, जैसे मान लीजिए एक सवाल ऐसा, उम्मीद है कि इसमें आपको कोई संकोच नहीं, हाँ थोड़ा सा कैलकुलेशन करने में लगा होगा, वो तो खैर नॉर्मल कैलकुलेशन है, वो तो हर कोई करेगा। अब इसी में एक छोटा सा सवाल देते हैं, जैसे एक का स्क्वायर जोड़ दो का स्क्वायर जोड़ तीन का square dot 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 dot, हम चले गए बीस तक के स्क्वायर में। कितने तक गए? बीस तक के स्क्वायर में। और इनका योग्य पूछा जाए तो हमने अभी अभी ट्रिक बोला है, हमने अभी अभी ट्रिक बताया है कि सर ऐसे प्रश्नों का योग्य बराबर फॉर्मूला होता है, ठीक है ना, ये प्राकृत संख्याएं हैं और इनका योग्य बराबर जो फॉर्मूला होता है वो होता है n into n plus one into two n plus one और डिवाइडेड बाई सिक्स होता है। अब एक से बीस तक के प्राकृत संख्याओं का योग है, यानी n का मान क्या रखेंगे, बीस रखेंगे। बीस में एक जोड़ेंगे तो ये इक्कीस हो जाएगा और बीस दूनी चालीस और ये इकतालीस बटे छः हो जाएगा। अब दो से काटेंगे तो तीन बार में और दो से काटेंगे तो ये दस बार में और ये तीन से काटेंगे तो सात सत्य इक्कीस, दस सत्ते सत्तर और सत्तर गुणे इकतालीस करने में जितना समय लग जाए, ठीक है ना, सात गुणे एक सात और सात चक अट्ठाईस, दो सौ सतासी पर एगो जीरो। मतलब इस तरह से कोई भी सवाल, किसी भी तरह का सवाल अगर पूछा जाए नेचुरल नंबर से, अभी तो इसमें थोड़ा सा लेवल बढ़ेगा, ये तो बेसिक है डियर, इतना तो कॉमन है आना। अब एग्जाम में थोड़ा सा लेवल बढ़ा दिया है, सवाल डायरेक्ट नहीं पूछता एक से बीस, एक से तीस, एक सौ अस्सी, बिल्कुल नहीं पूछता है, क्योंकि सबको पता है कि प्राकृतिक संख्या के वर्गों का योग बराबर n into n plus one into two n plus one by six होता है। ये बच्चा बच्चा जानता है भाई, और एग्जामिनर भी जान रहा है। तो अब इसमें देखिए परेशानी कहाँ ला देता है आपको, परेशानी ऐसे वाले प्रश्नों में कि वो एक से शुरू नहीं करेगा, वो प्राकृत संख्या ही रखेगा, लेकिन शुरुआत एक से नहीं करेगा, शुरुआत बीस से करेगा। अब समस्या आ गया कि सर हमारा अगर एक से रहता, क्योंकि प्रथम एन प्राकृत संख्या के वर्गों का योग वाला फॉर्मूला हम बोले, ये जो है ना, ये प्रथम एन प्राकृत संख्या मतलब शुरुआत एक से होगी, लेकिन सवाल है कि सर शुरुआत एक से तो हुई नहीं, शुरुआत हुई बीस, बीस से और सत्तर तक गया। तो ऐसे कंडीशन में करना क्या है, समझिए मेरी बात, क्या हम एक से सत्तर वाले फॉर्मूले, समझिए एक से सत्तर में क्या हम घटा सकते हैं एक से उन्नीस? कहिए सर क्यों? अरे भाई एक से सत्तर के वैल्यू में एक से उन्नीस का घटा देंगे तो एक से सत्तर में एक से उन्नीस घट गया तो बचेगा कितना, बीस से सत्तर। कॉमन सेंस लगाइए, वन टू सिक्सटी मतलब एक से सत्तर तक की संख्या में अगर एक से उन्नीस हटा दीजिए, मतलब उन्नीस विद्यार्थियों को आगे से भगा दीजिए, तो रोल नंबर बीस वाला रहेगा और कहां तक जाएगा, सत्तर तक। तो इसीलिए एक से सत्तर में एक से उन्नीस घटाइएगा तो आपको बचेगा बीस से सत्तर, और हमको यही तो चाहिए भाई बीस से सत्तर तक। तो पहले आपको क्या करना है ना कि एक से लेना है, तो एक से सत्तर तक चलेंगे तो एन का मान सत्तर, सत्तर गुने एन प्लस वन। देखिए फॉर्मूला क्या है हमारा, फॉर्मूला है n into n plus one, ठीक है, into two n plus one और डिवाइडेड बाई सिक्स, यही फॉर्मूला है ना हमारा। तो हम पहले एक से सत्तर गए, एक से सत्तर में उन्नीस तक घटा देंगे तो बीस से सत्तर बचेगा, और बीस से सत्तर तक का ही वर्ग चाहिए, तो हम क्या करेंगे, एन का मान सत्तर लिखेंगे, सत्तर में एक जोड़ते हैं तो इकहत्तर आ जाएगा, इकहत्तर में सत्तर दूनी चालीस, एक सौ चालीस और जोड़ एक, एक सौ इकतालीस और बटे छः करेंगे माइनस, अब एक से उन्नीस तो एन का मान उन्नीस, उन्नीस में एक जोड़ेंगे क्योंकि एन प्लस वन होता है बीस, और बीस में एक जोड़ेंगे इक्कीस और डिवाइडेड बाई सिक्स होता है। अब इसके काटा पिट्टी में जितना समय लग जाए, ठीक है ना, आ, ये दो तीन छः और ये पैंतीस दूनी सत्तर और ये कट के आएगा चार एक पाँच, तीन चक बारह, हाँ फोर्टी सेवन, यानी आपको इधर बच गया पैंतीस गुने इकहत्तर गुने सैंतालीस और माइनस, देखिए कुछ सवाल जो है जो मुझे जरूरी नहीं कि मैं बच्चों की तरह कैलकुलेशन करके दूं, मेरा बस एक ही लक्ष्य है कि मैं आपको एक कॉन्सेप्ट क्लियर करा दूं, बस इतना, ठीक है। अब इधर देखिए कटेगा, तीन दूनी छः और तीन सत्ते इक्कीस, दो सत्ते दस, दो, दो दहे दस दूनी बीस, तो ये आपका उन्नीस गुने दस गुने सात। क्या इतना बात आपको समझ में आ रहा है? याद रखिएगा कि एग्जाम में जब भी सवाल देगा ना तो इतना कैलकुलेटिव नहीं देगा, और इतना सॉल्व करने के बाद, इसको सॉल्व करने के बाद ग्यारह तैतालीस पच्चीस, ये आपके प्रश्न का एक्चुअल में आंसर होगा जो आपके सी नंबर ऑप्शन में उपलब्ध है। एक बार देख लीजिए, क्लियर है? देखिए कुछ नहीं किया हमने, कहिए सर बीस से सत्तर कैसे निकाल निकाला जाता है? अरे भाई पहले एक से सत्तर वाले को बुलाओ, रोल नंबर बीस से सत्तर तक के संख्या के वर्गों का योग कैसे निकालेंगे? हम कहेंगे पहले पूरे क्लास को बुलाओ, पूरे क्लास में एक से शुरुआत होती है और खत्म हुआ है सत्तर पर, तो वन टू सेवेंटी, और हम बोले भाई बीस से सत्तर वाले रुकेंगे बाकी सब चल जाएंगे, तो एक से उन्नीस वाला भाग जाएगा, बोलेगा हमको तो बोले नहीं सर रुकने के लिए। यही चीज हमने यहाँ पे की है। थोड़ा सा अच्छा है ये तरीका अच्छा है, हाँ थोड़ा कैलकुलेशन है तो वो तो करना पड़ेगा, सिंपल बात है। और एग्जामिनर ज्यादा कैलकुलेटिव सवाल नहीं पूछता है, वो भले ही मैंने बुक से उठाकर आपको दे दिया है, लेकिन आप ये याद रखना कि एग्जाम में जब आप बैठोगे तो इतना कैलकुलेशन नहीं रहेगा कि आपको ज्यादा समय लगे। हाँ ट्रिक रहेगा, मेथड अलग रहेगा, घुमा के पूछ सकता है, और इवेंट की भी चर्चा होगी। जैसे देखो यहाँ पर एक सवाल आ गया कि दो का स्क्वायर जोड़ चार का स्क्वायर जोड़ छह का square dot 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 dot, हम बीस तक का योग थे। यहाँ पर जो है ना, यहाँ पर सम संख्या के वर्गों का योग है। देखिए यहाँ पर कोई भी विषम है। अब अब सवाल ऑड और इवन पे आ गया, वो तो नेचुरल था, प्राकृत संख्याएं थी। अब सवाल ऑड और इवन पे आ गया, यानी सम और विषम पे आ गया। तो दो का स्क्वायर, चार का स्क्वायर, छह का square, dot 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 बीस तक का स्क्वायर चाहिए। तो आप याद रखिएगा, एक फॉर्मूला याद रखिएगा, हमेशा काम देगा, ठीक है ना। आप एक ट्रिक याद रखिएगा, और वो ट्रिक ये होता है, ठीक है ना, कि सम संख्या के, सम संख्या ऐसे लिखिए, सम या आ, लगातार, लगातार रहेगा ना ये, लगातार सम या विषम संख्या के वर्गों का योग। याद रखिएगा ये वर्ग हमेशा रहेगा भाई, वर्गों का योग। तो याद रखिएगा फॉर्मूला ये होता है, सम हो या विषम हो दोनों का एक ही फॉर्मूला होता है। फॉर्मूला होता है n into n plus one into n plus two divided by six. Copy में नोट करिए तो पहले, फिर हम इसके ऊपर सवाल जवाब करेंगे। N into n plus one, ठीक है ना, n into n plus one into n plus two, यहाँ पर टू एन ना लिखकर फिर से हमने एन प्लस टू कर दिया है, तो ये थोड़ा सा परिवर्तन हुआ है। अब इसके ऊपर हम करते हैं सॉल्यूशन, और आपको दिख रहा है कि सम संख्या की शुरुआत हुई है बिल्कुल आरंभ से, क्योंकि सम की शुरुआत दो से ही होती है, दो चार छः आठ, और वो बीस तक गया। तो यहाँ में ऐसे कंडीशन में ये मत कहिएगा कि सर बीस में दस सम होता है दस विषम होता है ना, यहाँ पर आपको यन का मान क्या मानना पड़ेगा, बीस मानना पड़ेगा, क्योंकि हम लोग दो, दो से शुरू होकर बीस तक गए हैं, तो आखिरी में यन बराबर क्या है, ट्वेंटी। ये मत कहिएगा सर दो चार छः आठ दस बारह सोलह अठारह बीस है तो ये दस सम दस विषम तो यन का मान दस माने, नहीं, वो चीज नेचुरल वाले में चलेगा। ये तो हम, ये तो जो है ना ऑड इवन की चर्चा कर दिए हैं। तो ऐसे कंडीशन में फॉर्मूला क्या है, दो से चलकर बीस तक, तो यन का मान बीस होगा। तो यहाँ पर लिखेंगे सम संख्या के, क्योंकि सम संख्या है ना, सम संख्या के वर्गों का योग। आपने ये सब बहुत कम पढ़ा होगा यूट्यूब पे या कहीं भी, एक बार आप मुझसे पढ़ लीजिए, जीवन भर याद रखिएगा। तो हमने अभी बोला है सम संख्या के वर्गों का योग बराबर फॉर्मूला बोला है n into n plus one into n plus two divided by six. हम कह रहे हैं ना गणित मक्खन हो, इसमें चेंज ये हुआ कि वो नेचुरल वाले में टू एन प्लस सिक्स था, टू एन नहीं आ, हाँ n into n plus one into two n plus one by six देखिए था ना, ये कहाँ गया, हाँ two n plus one by six, लेकिन यहाँ कुछ चेंज हुआ है। तो एन का मान कितना है भाई, बी बीस है, तो बीस गुने बीस में एक जोड़ेंगे इक्कीस, और बीस में दो जोड़ेंगे तो बीस दो बाईस और डिवाइडेड बाई सिक्स, तो तीन सत्ते इक्कीस, तीन दूनी छः, दो दहे के दस, तो बाईस सत्ते चौवन्ना से एक सौ चौवन पर एक जीरो, पंद्रह सौ चालीस, और ये सी नंबर ऑप्शन में। बताइए कैसा लगा ये कॉन्सेप्ट? बहुत बहुत बेहतरीन तरीके से मैंने कोशिश किया है कि मैं आपको बताऊं, मैं आपको क्लियर करूं इस चीज को, ठीक है ना, बात समझ रहे, समझ में आ रहा है? चलिए अब देखिए यहाँ पर एक सवाल जो है वो थोड़ा सा फंसाने वाला होगा, लेकिन कोई बात नहीं। ये ये जो है ना, ये आपके लिए आईएमपी है, एकदम ध्यान रहे, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और जब मुझे मौखिक याद है, मैंने बस अपने आप के ऊपर ये देखा, मैंने अपने आप को कि भाई मुझे याद है तो आपको क्यों नहीं। मैं बिल्कुल कोने में बैठने वाला स्टूडेंट था, हमेशा कुछ भी नहीं बोलता था, चुपचाप बैठा रहता था। सबको लगता था कि ये बिल्कुल एकदम जीरो है भाई, ये कैसे गणित को मक्खन करेगा, ठीक है। जब हम मैं कोने में बैठा रहता था अपने क्लासरूम में, तो हमारे दोस्त वगैरह, दोस्तों को पता था, जो जो करीबी दोस्त थे उसको पता था भाई, ठीक है, कि ये पावर इसके अंदर है, ये इंसान बैठा हुआ भले चुप है, लेकिन जो मुझे नहीं जानते थे, जो मुझे नहीं पहचानते थे, तो जब मैं क्लासरूम में एकदम चुपचाप पीछे बैठा रहता था ना, तो सबको लगता था कि मैं जीरो हूँ। उनको क्या पता भाई मैं गणित को मक्खन बना दूंगा बाद में आगे चल के, ठीक है। तो चलिए आगे एक और सवाल करते हैं। देखिए परेशान, अब देखिए समस्या आ गई भाई, है तो सम ही, लेकिन शुरुआत हुई 36 से, गड़बड़ है डियर। शुरुआत हुई 36 से, होना चाहिए था एक का, दो का स्क्वायर, चार का, छह का, आठ का, दस का, लेकिन यहाँ शुरुआत हो गई 36 से। समस्या, अब इस समस्या को दूर कैसे करेंगे? 36 का स्क्वायर, 38 का स्क्वायर, 40 का स्क्वायर, डॉट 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 70 तक का स्क्वायर, कुछ नहीं है। आप क्या कर दो, एक से सत्तर, one to seventy, one to seventy कह दीजिए या टू, क्योंकि सम संख्या है। दो से सत्तर में क्या हम दो से चौंतीस तक का घटा देंगे? कहेंगे सर छत्तीस से तो पैंतीस तक का घटाइए ना। अरे जनाब विषम का चर्चा कहाँ हुआ है? अगर विषम का चर्चा होता तो यहाँ एक से सत्तर लिखते ना, और यहाँ एक से पैंतीस घटाते। यहाँ तो सम संख्याओं की बात हो रही है, तो सम संख्या दो से शुरू, एक से शुरू नहीं होता है, दो से शुरू होता है। तो टू टू सेवेंटी, दो से सत्तर में अगर दो से चौंतीस घटा दिया जाए तो चौंतीस के बाद अगली सम संख्या छत्तीस ही होती है। हम लिखने का तो पैंतीस भी लिख सकते थे, तो उस हिसाब से तो यहाँ एक से सत्तर लिखते और यहाँ एक से पैंतीस लिखते, तो छत्तीस से सत्तर घट के आता। लेकिन ऐसे प्रश्न में थोड़ा सा अपने दिमाग को, अपने ज्ञानेंद्रियों को अच्छे से यहाँ पर समझिए, गणित बिल्कुल मक्खन होगा, ये मेरा वादा है आप लोगों से, ठीक है। मैं प्रॉमिस करता हूं आपका गणित मक्खन होगा एक दिन, बस जैसे मैं पढ़ा रहा हूं, जैसे मैं कर रहा हूं, करते जाओ, ठीक है भाई। तो हमने एक से सत्तर, दो से सत्तर कह लो, दो से सत्तर, तो मैंने अभी अभी बोला कि भाई जब हम बीस तक गए थे, दो से बीस तक, तो हमने एन का मान दस नहीं लिया था, ऐसा नहीं सोचा था मैंने कि दस ऑड होगा, दस, दस इवन होगा, हमने टोटली एन की वैल्यू दस रखी थी। तो उसके अकॉर्डिंग जब हम दो, छत्तीस, एक से सत्तर गए या दो से सत्तर गए तो एन की वैल्यू सेवेंटी। तो फॉर्मूला क्या है? फॉर्मूला है, अ, सम संख्या के वर्गों का योग बराबर n into n plus one into n plus two divided by six. कहिए सर टू एन प्लस वन किसमें है? वो नेचुरल प्राकृतिक संख्या, ये सम संख्या, ये सम हो या विषम हो इस पर ये काम करेगा, याद रखिएगा, सम या विषम संख्या के वर्ग। तो एन का मान कितना है भाई? सत्तर है, तो सत्तर और सत्तर एन प्लस वन यानी सत्तर में एक जोड़ेंगे इकहत्तर, इंटू एन प्लस टू सत्तर में दो जोड़ेंगे बहत्तर, और डिवाइडेड बाई सिक्स माइनस, अब कहिए सर चौंतीस ही क्यों? क्योंकि भाई चौंतीस के बाद छत्तीस होता है सम संख्या में, और छत्तीस से शुरुआत हुई तो पिछली सम संख्या चौंतीस, तो यहाँ पर एन का मान हम चौंतीस लेंगे क्योंकि जो, जो, शुरू से जहां तक गया वो एन का मान होगा। जैसे हम यहाँ पर शुरू दो से बीस तक गए तो हमने एन की वैल्यू बीस रखी थी, अगर तीस तक जाते तो तीस रखते, यहाँ सत्तर सत्तर तक गए तो सत्तर रखे, यहाँ चौंतीस तक गए तो चौंतीस रखेंगे, तो एन की वैल्यू चौंतीस और चौंतीस में एन प्लस वन करेंगे तो पैंतीस और एन प्लस टू करेंगे तो छत्तीस और डिवाइडेड बाई सिक्स। अब करना कुछ नहीं है, ये छः छक छत्तीस छः बार में कट गया और ये बारह छक बहत्तर बारह बार में, यानी सत्तर गुने इकहत्तर गुने बारह, ठीक है, सत्तर गुने इकहत्तर गुने बारह माइनस चौंतीस गुने पैंतीस गुने छः करेंगे। इतना करने के बाद, ठीक है ना, समझ में आ रहा है इतना आप सभी को? पहले एक बार बताओ फिर आगे बढ़ेंगे। समझ में आ रहा है? इतना करने के बाद आपके प्रश्न का उत्तर होगा बावन हजार पांच सौ। इतना करने के बाद आपके प्रश्न का उत्तर क्या होगा? आपके प्रश्न का उत्तर होगा बावन हजार पांच सौ और ये बिल्कुल करेक्ट आंसर है। इस तरीके से आप बनाइए, ठीक है। क्या होगा डियर? बावन हजार। कैलकुलेशन करना पड़ेगा, ये टॉपिक ही ऐसा है जिसमें आपको थोड़ी सी आवश्यकता पड़ जाएगी कैलकुलेशन की। अब उसके लिए आप जितना <clears throat> अच्छे ढंग से कर सको, थोड़ा सा समय लग जाएगा कैलकुलेट करने में, लेकिन देखिए फार्मूला तो यही है कि सम और विषम संख्या के वर्गों का योग पूछे तो n into n plus one into n n into n plus one into n plus two by six. लेकिन अगर प्राकृत संख्या के वर्गों का योग पूछें तो n into n plus one into two n plus one by six. बस इतना याद रखिएगा, गणित मक्खन होगा। चलो इतनी सी बात समझ में आ गई, यस या नो में जवाब दीजिए तब हम आगे बढ़ेंगे। चलिए ठीक है, डन। सम सीख गया विषम, तो भाई सम हो या विषम हो, हमने सम संख्या या विषम संख्या के प्राकृत संख्या, सम या सम या विषम संख्या के वर्गों का योग, दोनों का एक ही फॉर्मूला लिखा है और ये फॉर्मूला मैंने अभी अभी थोड़ी देर पहले आपको बोला है। अभी विषम आ गया तो कोई दिक्कत नहीं, आप लिख दीजिए विषम संख्या के, ठीक है ना, लिख दीजिए विषम संख्या के, विषम संख्या के वर्गों का योग, ठीक है, विषम संख्या के वर्गों का योग बराबर सम और विषम का से, सेम फॉर्मूला है, n into n plus one into n plus two divided by six. तो एन का मान कितना है भाई, इक्कीस तक गए ना, एक से इक्कीस, तो एन का मान इक्कीस होगा। तो यहाँ इक्कीस और यहाँ इक्कीस में एक जोड़ेंगे बाईस, और यहाँ इक्कीस में दो जोड़ेंगे तेईस, और डिवाइडेड बाई सिक्स करेंगे तो तीन दूनी छः और तीन सते इक्कीस, और ये ग्यारह बार में ग्यारह सते सतहत्तर, सतहत्तर गुने तेईस करेंगे तो तेईस सते दो सौ तीन, नहीं सतहत्तर गुने सात गुने तीन सत्ते इक्कीस, लास्ट में किसमें एक है, सत्रह सौ इकहत्तर। कैलकुलेशन का एकदम सिंपल तरीका है भाई, यहाँ सात है और यहाँ तीन है, तो सात गुने तीन इक्कीस का एक, यानी वैसी संख्या जिसके अंत में एक हो, कोई और होता तो फिर देखा जाता, कोई और है ही नहीं। सत्रह सौ इकहत्तर आपके प्रश्न का उत्तर होगा।
बताइए, ऐसा प्रश्न एग्जाम में आ जाए और इस वीडियो को देखने के बावजूद भी छूट जाए तो समझिएगा कहीं ना कहीं आपके मेहनत में थोड़ा बहुत कसर बाकी है। और आपने इस वीडियो को पूरा देख लिया हो अभी तक और लाइक और शेयर नहीं किया आपने, तो हम समझेंगे कि हमारे क्लास में थोड़ी कसर अभी बाकी है, ठीक है। तो अब हम देखना चाहते हैं इतना क्लास होने के बाद कि आप में कमी है कि भाई छूट गया हो, ठीक है, और कमेंट करके बोल दीजिए सर कभी नहीं छूटेगा। ये हमारा एप्लीकेशन है, ऐसी वीडियो हमारे एप्लीकेशन पर एक कोर्स है जीरो टू हीरो गणित करके, वो फ्री दिया जा रहा है। बस ऐप इंस्टॉल करिए, माई माई कोर्सेज में रहेगा। तो इस ऐप को जरूर इंस्टॉल करिएगा। यहाँ पे आपको बहुत सारी सुविधाएं मिलेगी, बहुत सारे नोट्स, बहुत सारे पीडीएफ आपको फ्री में मिलेगा, कोई फीस नहीं है। और टेस्ट सीरीज, टेस्ट पास की सुविधा हमारे ऐप पर कराई गई ताकि ऑल ओवर इंडिया किसी भी एग्जाम का आप मॉक टेस्ट दे सके। उसके लिए आपको टेस्ट पास थर्टी नाइन रुपीज़ करके एक आएगा, देखिएगा एक ऑप्शन रहेगा टेस्ट पास का। तो ये ऐप जो प्ले स्टोर पर उपलब्ध है, DREAM Classes ऑफिशियल, जरूर इंस्टॉल करिएगा, रेटिंग अच्छी दीजिएगा ऐप के ऊपर, फीडबैक पूछा जाता है। और इससे आप बिना कोर्स परचेज किए भी, अगर आप परचेज करना चाहते हैं तो अभी नया बैच चल रहा है फाउंडेशन 2.0 जो हमारे एप्लीकेशन पर इंस्टॉल है, इस एप्लीकेशन पर। और अभी अगले महीने से बैच की शुरुआत होगी, अभी एडमिशन चल रहा है, 10-15 दिन अभी और एडमिशन चलेगा, ठीक है। तो आप इस ऐप को इंस्टॉल करिए, आपको हमारी किताबें, नोट्स फ्री में मिलेगा, डाउनलोड करके आप उसको जीरोक्स करा सकते हैं। एक बार करके तो देखिए, आपको ये बहुत बेहतर फीडबैक देगा, ठीक है, जो प्ले स्टोर पर उपलब्ध है। करिए एक और सवाल, चलिए देखिए फिर से वही है, पंद्रह सत्रह उन्नीस पैंतीस पैंतीस सैंतीस तक गए, लेकिन विषम संख्या के वर्गों का योग तो है, लेकिन विषम संख्या शुरू से नहीं शुरू हुई, एक से नहीं। पिछले सवाल में एक से शुरू हुई थी, लेकिन यहाँ पंद्रह से हुई। तो आपको क्या हम ऐसे कह सकते हैं कि एक से, ठीक है ना, एक से सैतीस में अगर हम एक से तेरह घटा दे, भाई सर तेरह क्यों, चौदह क्यों नहीं? अरे जनाब विषम संख्या है, विषम संख्या चौदह, विषम संख्या नहीं चौदह सम संख्या है। यही चीज हमने सम वाले में भी सीखा था। Point to be noted. Video like और शेयर जरूर कीजिएगा आज के क्लास को, ताकि अगली क्लास आपके लिए एकदम हाजिर रहे हमारे तरफ से बन के, ठीक है। तो कह रहे हैं भाई एक से सैंतीस में अगर एक से तेरह घटा दे, चौदह क्यों नहीं घटाए? क्योंकि चौदह एक सम संख्या है और हम चर्चा विषम पे कर रहे हैं तो विषम करेंगे ना। फॉर्मूला हमने अभी अभी बोला है कि एक से सैंतीस है तो एन का मान सैंतीस हो जाएगा, n into n plus one into n plus two by six, क्योंकि सम और विषम संख्या के वर्गों का योग n into n plus one into n plus two divided by six, two n होगा प्राकृत संख्या में। तो एन का मान सैंतीस है, सैंतीस में एक जोड़ेंगे अड़तीस, सैंतीस में दो जोड़ेंगे उनचालीस और डिवाइडेड बाई सिक्स, तो डिवाइडेड बाई सिक्स कर दिया मैंने, माइनस तेरह तक जोड़ना है तो एन का मान तेरह है, तेरह में एक जोड़ेंगे चौदह, तेरह में दो जोड़ेंगे पंद्रह बटे छः, तीन दूनी छः, तीन पचे पंद्रह, दो सत्ते चौदह। अभी देखिए तीन दूनी छः, तेरह तिया उनचालीस, उन्नीस दूनी अड़तीस, तो सैंतीस गुने उन्नीस गुने तेरह माइनस तेरह गुने सात गुने पाँच। अब इस चीज को अगर हम सॉल्व करते हैं, ठीक है, यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत नहीं, तो आपको सॉल्व करने के बाद आठ हजार छः सौ चौरासी प्राप्त होगा और ये आठ हजार छः सौ चौरासी बी नंबर ऑप्शन में। बहुत बेहतरीन, बहुत ही कैलकुलेटिव सवाल है और यकीन मानिए एक बार आप इस वीडियो को अच्छे से देखिए, एक बार नहीं समझ में दोबारा देखिए, लेकिन यकीन मानिए ऐसे सवाल अगर एग्जाम में पूछ दे तो हमें नहीं लगता कि आप कभी छोड़ पाएंगे ऐसे सवालों को, एकदम मक्खन बना के छोड़ेंगे, उत्तर करके ही छोड़ेंगे। नहीं, आगे बढ़े, चलिए इसी के ऊपर एक और सवाल हम रखते हैं। बहुत अच्छे अच्छे सवाल हम आपके लिए लेकर आए हैं और ये सवाल ऐसा है, एक का क्यू, दो का क्यू, तीन का क्यू, चार का क्यू और बीस तक चलना है। बताइए जरा। अब देखिए वर्ग की बात नहीं हो रही है, अब घन की बात हो रही है। इस छोटे से क्लास में हमने चार छोटे छोटे टॉपिक कवर किए, ठीक है। प्राकृत संख्या हो तो उनके वर्गों का योग क्या होता है, प्राकृत में आ, सम संख्या हो तो उनके वर्गों का योग क्या होता है, विषम संख्या हो तो उनके वर्गों का योग क्या होता है। अब अगर प्राकृत संख्याओं का घन हो तब क्या होगा, याद रखिएगा, फॉर्मूला लिखिए और ऑटोमेटिकली ये सवाल आपसे बनेगा, यकीन मानिए। हेडिंग बनाइएगा, फॉर्मूला लिखिएगा, प्राकृत संख्या के घनों का योग, ठीक है ना, क्योंकि प्राकृत संख्याएं गिनती में है, प्राकृत संख्या नेचुरल नंबर के घनों का योग। एक बार बस याद रखिएगा, एक बार बस अच्छे से बना लीजिएगा, सवाल आपसे नहीं छूटेगा, ठीक है। फॉर्मूला होता है n into n plus one by two का स्क्वायर। क्या इतना याद रहेगा? जब मुझे याद है तो आपको भी याद रहेगा। n into n plus one by two का स्क्वायर, ठीक है ना, और सॉरी स्क्वायर यहाँ नहीं लगाइएगा, स्क्वायर आप ब्रैकेट जब बंद हो जाए ना तो उसके ऊपर स्क्वायर करिएगा, पहले देख लीजिए सही है। हाँ, n into n plus one by two और उसके ऊपर स्क्वायर। तो एक से लेकर बीस तक चलेंगे। अगर इस प्रश्न के सॉल्यूशन की बात करेंगे तो कहेंगे सर n का मान बीस है, बीस गुने बीस में एक जोड़ेंगे इक्कीस बटे दो, और इतना करने के बाद ऊपर से स्क्वायर करिएगा। तो भाई बीस दस दूनी बीस, इक्कीस दहे के दो सौ दस, और दो सौ दस का स्क्वायर करेंगे तो इक्कीस का स्क्वायर वैसे चार सौ इकतालीस होता है और एक का स्क्वायर दो जीरो, चौवालीस हजार एक सौ है, बिल्कुल है चौवालीस हजार एक सौ। और देखिए कितना बेहतरीन तरीके से हमने सॉल्व किया है। बताइए क्या उम्मीद लगता है कि ऐसा प्रश्न एग्जाम में आ जाए और आप छोड़ दें? नहीं, बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है भाई, मांझी द माउंटेन मैन बन के बनाना है ऐसे प्रश्नों का उत्तर।
ठीक है, आगे बढ़े। इसके ऊपर एक और सवाल हम करना चाहेंगे जो और बेहतरीन है, बहुत शानदार है, बहुत बेहतरीन है। दस का क्यू, ग्यारह का क्यू, बारह का क्यू, डॉट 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 बीस तक है। अब समस्या ये है कि भाई अगर एक से बीस तक जाएंगे तो हमारा उत्तर है चौवालीस हजार एक सौ, ठीक है। तो हमको दस से बीस तक चलना है, तो हम क्या करेंगे, एक के क्यू से, सॉरी, एक के क्यू से बीस तक के क्यू में आप घटा दीजिए एक के क्यू से दस तक का क्यू। पॉसिबल है, ठीक है भाई। सॉरी, एक से नौ तक घटाइए, क्योंकि दस से तो चाहिए, दस से चाहिए, मुझे लगा ग्यारह से चाहिए होगा। तो एक से बीस तक के क्यू में हमने क्या सीखा कि सर अगर एक का क्यू, दो का क्यू, तीन का क्यू, चार का क्यू, बीस तक का क्यू हो तो उसका मान चौरासी, चौवालीस हजार एक सौ आएगा। तो क्या एक से बीस तक के क्यू को चौवालीस हजार एक सौ मान सकते हैं? काहे नहीं मान सकते, अभी अभी यही तो था, एक से बीस तक का तो क्यू था, चौवालीस हजार एक सौ आंसर आया। तो सोचना क्या, मानिए सीधे। तो हमने चौवालीस हजार एक सौ माना और माइनस एक से नौ तक का क्यू घटाना है। फॉर्मूला क्या होता है, देखिए अभी अभी हमने लिखा है, N into N plus one का, N into N plus one और उसके ऊपर स्क्वायर करना है। तो एन एन का, क्योंकि एक से नौ तक है तो नौ इंटू, ठीक है ना, नौ प्लस एक बटे दो और इन सबों के ऊपर आपको स्क्वायर करना है। तो चौवालीस हजार एक सौ ये तो निकालने की जरूरत ही नहीं पड़ी हमें, तो नौ गुने दस बटे दो और इसका स्क्वायर करिएगा तो चौवालीस हजार एक सौ, थोड़ी सी सहूलियत मिली है, नौ पचे पैंतालीस का स्क्वायर। अब देखिए पैंतालीस, क्योंकि नौ गुने पाँच पैंतालीस का स्क्वायर करेंगे तो पैंतालीस का स्क्वायर करना हो तो पाँच का स्क्वायर पच्चीस और चार के बाद पाँच होता है two zero two five, two zero two five. अब देखिए इसको सॉल्व करने में जितना समय लग जाए, ठीक है, सही है ना, टू जीरो टू फाइव ही होगा। N into N plus one by two और इसके ऊपर स्क्वायर, तो n into N by two करेंगे, एन इंटू एन, ठीक है ना, क्या है भाई, n into N plus one by two, तो नौ गुने नौ प्लस एक बटे दो करेंगे तो नौ पच्चे पैंतालीस का स्क्वायर दो सौ, बिल्कुल सही है सॉल्यूशन करके तो, ठीक है ना। दस का क्यू से बीस तक का क्यू जाना है, नौ तक का घटा देंगे और एक से बीस तक के क्यू का आंसर क्या आएगा, चौवालीस हजार एक सौ। यहाँ तक तो बिल्कुल सही है, हमको लग रहा है दस तक में ठीक है, एक से नौ में घटा देंगे तो एन का मान नौ, नौ N into N plus one का स्क्वायर तो दो पचे पैंतालीस का स्क्वायर टू जीरो, बिल्कुल सही है भाई। चौवालीस हजार एक सौ में अगर हम टू जीरो टू फाइव घटा देते हैं तो दस में से पाँच गया पाँच, ठीक है ना, दस में से पाँच गया, दस में से पाँच गया पाँच, और नौ में से दो गया सात, और नौ में से दो गया सात, और ये जीरो में से जीरो गया जीरो, एंड बयालीस हजार बयालीस जीरो सात पाँच होना चाहिए था। ये ऑप्शन में तो कहीं उपलब्ध नहीं है, क्योंकि चौवालीस हजार एक सौ होगा, ये बिल्कुल सही है, यहाँ तक दिया हुआ है, एक से बीस तक का दिया हुआ है, और एक से बीस तक में एक से दस तक का, नौ तक का घटा देंगे तो एन की वैल्यू, नौ की वैल्यू, एन की वैल्यू नौ, नौ प्लस एक दो दस, दस बटे दो करेंगे तो पाँच, नौ पचे पैंतालीस, पैंतालीस का स्क्वायर बिल्कुल टू जीरो टू फाइव होगा। हमको लग रहा है फोर टू जीरो सेवन फाइव, एक बार आप लोग चेक जरूर करिएगा, हो सकता है कि ऑप्शन में मिस्टेक हो, ठीक है ना, क्योंकि बिल्कुल मेरे हिसाब से आंसर तो यही होना चाहिए। सब लोग, सभी विद्यार्थी इस लास्ट वाले क्वेश्चन का आंसर करिएगा कमेंट बॉक्स में, ठीक है। हो सकता है मैंने कोई मिस्टेक किया होगा, लेकिन नाइन्टी परसेंट, नाइन्टी नाइन परसेंट कंफर्म है कि आंसर फोर टू जीरो सेवन फाइव होगा। फिर भी इन रियर केस अगर ऐसा लगे तो आप लोग कमेंट करिएगा एक बार देख के, ठीक है। आज की वीडियो, आज की क्लास अगर बहुत अच्छी रही होगी तो लाइक और शेयर करेंगे। हमारे एप्लीकेशन को जरूर इंस्टॉल करिएगा, ये आपके हित के लिए मैं कह रहा हूँ। आपको बहुत सारी सुविधाएं एप्लीकेशन पर मिलेगी, अच्छे अच्छे बैचेज मिलेंगे, मैथ रीजनिंग जीके जीएस की पूरी टीम आ रही है हमारी, तो आपको सुविधाओं में कमी नहीं की जाएगी। बस आप अच्छे से जुड़िए, अच्छी अच्छी चीज़ें पढ़िए, अच्छे अच्छे कंटेंट। और अभी फाउंडेशन 2.0 जो बिल्कुल नया है, आप उसमें जुड़ सकते हैं चाहें तो, ठीक है। अपन अगर आप मुझसे पढ़ना चाहते हैं एकदम जीरो टू एडवांस लेवल तक मैथ, ओके। चलिए my dear students, number system का एक बहुत ही शानदार ट्रिक एक बार फिर से हम आप सभी के लिए लेकर आ चुके हैं। और आज नंबर सिस्टम संख्या पद्धति में एक बहुत ही शानदार टॉपिक हम पढ़ने वाले हैं, यूनिट डिजिट। जी हाँ, यहां से बहुत सारे सवाल एग्जाम में पूछे गए हैं यूनिट डिजिट इकाई अंक से, और उसके ऊपर एक शानदार ट्रिक हम आपके लिए लेकर आ चुके हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, जैसे सोलह गुने सोलह गुने सोलह, अगर सोलह गुने सोलह गुने सोलह रहे और आपसे पूछे इकाई अंक, इकाई अंक को हम कहते हैं भाई यूनिट डिजिट, ठीक है ना। इकाई अंक को क्या कहते हैं? यूनिट डिजिट कहते हैं। और आपसे पूछा जाए कि बताइए इसका यूनिट डिजिट क्या हो, इकाई अंक मतलब समझ रहे हैं, जैसे मानकर चलिए टू फोर सेवन सिक्स है, मानकर चलिए, तो सिंपल बात है कि सर यूनिट डिजिट जो होता है आखिरी अंक, इकाई अंक मतलब पहला अंक, और वो पहला अंक क्या है, तो कहेंगे सर ये पहला अंक छह है, यानी यूनिट डिजिट क्या है, छह है। तो इसी में कि सोलह गुने सोलह गुने छत्तीस करे तब यूनिट डिजिट क्या होगा, इकाई अंक क्या होगा। तो मैं आपको बताता हूं कि अगर इस प्रश्न के सॉल्यूशन की बात की जाए, इस तरह से हम बहुत कुछ बताने वाले हैं आज आपको। जैसे सोलह गुने सोलह गुने सोलह है, सॉरी सोलह गुने सोलह गुने छत्तीस है, तो एक बात याद रखिएगा कि जब आपको यूनिट डिजिट चाहिए ना, तो लास्ट को लास्ट से और लास्ट को लास्ट से गुना किया जाता है, सिंपल बात है। अब बताइए इतना संभव है कि 16 गुने 16 गुने 36 करेंगे, फिर कैलकुलेट करके गुना करके जो लास्ट में अंक, अंक आएगा वो हमारा यूनिट डिजिट होगा ना। इतना लंबा मेथड जाने की जरूरत नहीं है। आपको क्या करना है, इसको उठाना है, फिर इसको उठाना है, फिर इसको उठाना है, तो आपको बच गया छह गुने छह गुने छह। हमें कोई मतलब नहीं है कि सर छह छह छत्तीस छह दो सौ सोलह होता है, इतना लंबा भी करने की जरूरत नहीं है। शॉर्ट मेथड, अभी मैं दो तीन एग्जाम्पल अभी तुरंत बताऊंगा, समझिए। छह गुने छह करेंगे तो छत्तीस, और छत्तीस का छह, समझिए क्या आपको गुना करके मान निकालना है ना, क्या आपको गुना करके इसकी पूरी वैल्यू रखनी है? बिल्कुल नहीं। करना क्या है, हमको यूनिट डिजिट चाहिए, इकाई अंक, यानी सबसे लास्ट में कौन सी संख्या होगी वो जानना है। तो आप क्या करिए ना, छह छह छत्तीस हुआ ना गुना करके, छत्तीस में छत्तीस नहीं लीजिए, छत्तीस का छह लीजिए और फिर छह गुने छह रखेंगे तो फिर छत्तीस, और छत्तीस के लास्ट में क्या होता है, छह होता है। ऐसे भी छह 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 गुने छह गुने छह दो सौ सोलह होता है, इकाई अंक छह होगा, दो सौ सोलह में छह। अब जैसे मैं कुछ एग्जाम्पल देता हूँ, जैसे अगर कहीं रहे दो गुने तीन गुने चार गुने छह मान कर चलिए, तो देखिए दो तिया छह, दो तिया छह, छह चक चौबीस। अब बताइए चौबीस गुने छह करेंगे फिर एक सौ चौवालीस होगा, यहां तक तो गुणा करना संभव है, अगर इससे बड़ा रहता था दिमाग खराब हो जाता। तो ऐसे कंडीशन में कि दो गुने तीन छः, छः गुने चार चौबीस, चौबीस में सिर्फ अंतिम अंक चार से मतलब होना चाहिए, और चार गुने फिर करेंगे छः तो चौबीस, और चौबीस में यूनिट डिजिट क्या दिख गया, चार। बहुत ही सिंपल है। जैसे तीन गुने सात गुने छः गुने चार। अब आपसे पूछे, इसका मान थोड़े ही पूछ रहा है भाई, आपसे पूछ रहा है इकाई अंक कौन सा होगा, यूनिट डिजिट क्या होगा। ये ये एक चैप्टर है जो आपको नंबर सिस्टम में पढ़ना है, और वही चीज हम आपको आज के क्लास में लेकर आए हैं। हर बार कुछ स्पेशल लेकर आएंगे और एक स्पेशल तरीके से पूरा कंप्लीट करेंगे। तो देखिए करना क्या है डियर, तीन गुने सात होता है इक्कीस, इक्कीस में एक हो गया, इकाई अंक एक है ना, तो तीन गुने सात इक्कीस, इक्कीस का इकाई अंक एक, एक गुने छः तो छः गुने एक छः, और छः चक चौबीस, चौबीस का चार, यूनिट डिजिट चार। और देखिए पांच गुने चार, सॉरी तीन गुने चार गुने पांच करिए, या फिर तीन गुने चार गुने पांच मत रखिए, मैं आपको एक चीज समझाऊंगा, ठीक है, आगे चल के। तो देखिए चार तिया बारह, बारह का दो लीजिए ना, क्यों बारह लेना, क्योंकि बारह ठीक छियानवे कैलकुलेशन, अब आठ है तो ठीक है, बारह गुने सत्रह रहता तब दिक्कत हो जाता है। तो तीन चक बारह, बारह का दो, दो अठी सोलह, सोलह का छः, सीधे यूनिट डिजिट। तो इस तरह से सवालों का यूनिट डिजिट इकाई अंक ज्ञात किया जा सकता है। अब आगे देखिए, अब ये सवाल क्या है, प्लस भी है और गुना भी है, मतलब जोड़ भी है और गुना भी है। तो ऐसी स्थिति में याद रखिएगा, चलिए आइए सॉल्व करते हैं।
सवाल क्या है, four seven one plus one seven six into three four two, ठीक है ना। और इसमें से यूनिट डिजिट पूछ रहा है, इकाई अंक पूछ रहा है। करना कुछ नहीं है डियर, पहले याद रखिएगा बोर्ड मास का नियम कहता है कि सर पहले संख्याओं को जोड़ा जाता है, सॉरी गुना किया जाता है, पहले का करी पीछे भाग, तब गुना तब जोड़ घटाओ, मतलब पहले गुना उसके बाद जोड़ घटाओ। तो पहले गुना करिएगा तो आप ये देख लीजिए कि सर लास्ट को लास्ट से गुना करिए तो सात गुने दो चौदह, आगे कुछ भी हो, आगे कोई भी संख्या आए अंतिम में तो चौदह ही होगा, ठीक है, या फिर अंतिम में तो चार ही होगा। सात गुने दो चौदह के चार, अंतिम में चार और आगे कुछ भी संख्या हो वो पता नहीं, हमें क्या मतलब है आगे कुछ भी हो। और इसमें से आपको जोड़ना है चार सौ इकहत्तर। देखिए अब एक सौ सड़सठ गुने तीन सौ बयालीस करना आसान है दो चार सेकेंड में ना, इसके लिए दो मिनट लगेंगे, तो गुना हमें करने की क्या जरूरत है। अरे भाई हमें इसका मान थोड़े ही ज्ञात करना है, हा? हमें फट्टे में टांग क्यों अड़ाएंगे जब हमें इसकी वैल्यू ही नहीं प्राप्त करनी है। हमें तो सिर्फ यूनिट डिजिट चाहिए, हमें तो सिर्फ डियर इकाई अंक चाहिए, इकाई अंक यानी सबसे आखिरी अंक। और अगर सात गुने दो करेंगे तो सात दूनी चौदह, आगे क्या होगा मुझे नहीं पता, पर अंतिम में चार होगा ये मुझे पता चल गया है, क्योंकि सात गुने दो चौदह के चार होता है। अब देखिए जोड़ में आपको पता है कि जोड़ा जाता है, इधर से ही लिखेंगे ना संख्याओं को, तो फोर सेवन वन, तो चार सात यहाँ एक होगा, और इसको जोड़ेंगे तो आगे क्या जुट कर आएगा मुझे नहीं पता, लेकिन अंतिम में चार और एक पांच ही आएगा। और हमें अंतिम से ही तो मतलब है, हमें क्या मतलब है कि आगे क्या जुट कर आएगा। कॉन्सेप्ट सीखिए डियर, क्या पढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, क्या समझाने की कोशिश कर रहे हैं। अच्छा एक बात और याद रखिएगा, कुछ रूल याद रखिएगा जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जब लेकर आ ही चुके हैं। अगर पांच गुने सम संख्या हो, ठीक है, पांच गुने सम संख्या हो तो यूनिट डिजिट जीरो होता है, याद रखिएगा। पांच गुने सम संख्या हो तो यूनिट डिजिट जीरो होता है। पांच गुने सम और विषम हो, ठीक है, तब भी यूनिट डिजिट जीरो होगा, सिर्फ सम विषम दोनों रहेगा तब। पांच गुने विषम संख्या हो तो याद रखिएगा यूनिट डिजिट पांच ही होता है। ये किस चीज के लिए ज्ञात कर रहे हैं? यूनिट डिजिट यानी इकाई अंक की बात कर रहे हैं। और पांच गुने अभाज्य संख्या, विषम संख्या में ही अभाज्य संख्या आता है, पांच गुने अभाज्य संख्या हो तब भी यूनिट डिजिट पांच होता है। कुछ एग्जाम्पल की बात करें, ठीक है, आइए, जरूरी है ये सब सीखना आपका। एग्जाम्पल नंबर पहला, हमने क्या बोला, पांच गुने सम संख्या, पांच जैसे सम संख्या मतलब ये नहीं कि पांच आगे हो, पांच कहीं भी रह सकता है, जैसे इस तरह से दो गुने चार गुने पाँच गुने छः गुने आठ, तो ऐसे कंडीशन में यूनिट डिजिट जीरो होगा। आप करके देख लीजिए, चार दूनी आठ, आठ पच्चीस चालीस, चालीस का जीरो जैसी आया, जीरो में कोई भी संख्या से गुणा करेंगे तो जीरो ही आएगा। दूसरा एग्जाम्पल की बात करें, ठीक है, एग्जाम्पल नंबर दूसरा, हमने बोला कि पांच गुने सम और विषम दोनों, जैसे एक गुने दो गुने तीन गुने चार गुने पाँच हो, और इसमें यूनिट डिजिट पूछे तो दो एक कम दो, दो तीन छः, छः छः चौबीस, चौबीस पच्चीस एक सौ बीस थी। यूनिट डिजिट, यूनिट डिजिट क्या आया, जीरो आया। वैसे ही पांच गुने विषम हो, जैसे एक गुने तीन गुने पाँच गुने सात हो, तो ऐसे में यूनिट डिजिट पाँच होगा। क्यों? क्योंकि तीन कम तीन, तीन पचे पंद्रह, पंद्रह सते पचहत्तर से एक सौ पाँच के पाँच अंतिम में। तो ये छोटे छोटे कॉन्सेप्ट्स जो हैं वो जब कभी भी आ जाए, ये जो विद्यार्थी जी आज पहली बार यूनिट डिजिट पढ़ रहे हैं मुझसे, ठीक है, आपने कभी भी ट्रिक में यूनिट डिजिट मुझसे नहीं पढ़ा हो, तो ये वाला टॉपिक जरूर कॉपी में नोट कर लीजिएगा ताकि दिक्कत ना हो, ठीक है। चलिए आगे बात करें। अब देखिए पावर वाला यूनिट डिजिट होता है, अब इसका सॉल्यूशन याद रखिए। मैं आपको यहाँ पे एक शॉर्ट मेथड में कॉन्सेप्ट बता दूं कि जिस संख्या के अंत में, जिस संख्या के अंत में, जिस संख्या के अंत में जीरो, एक, पांच और छह हो, इन चारों में से कोई भी एक हो जो, ठीक है, या तो जीरो हो, या तो एक हो, या तो पांच हो, या तो छह हो, तो इनका यूनिट डिजिट, यूनिट डिजिट यही रहेगा। अब यही क्या रहेगा मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा एक शॉर्ट क्लास में, ठीक है। मैंने को क्या बोला, सिर्फ जीरो एक पाँच छह, जैसे एग्जाम्पल की बात करें कि भाई पंद्रह सौ सत्तर है, पंद्रह सौ सत्तर पे पावर सड़सठ है और आपसे पूछ रहे हैं कि इकाई अंक क्या होगा, तो कहिए सर ये पावर आ गया, थोड़ा सा कंफ्यूजन है ना, कंफ्यूज मत होइए, ये संख्या के ऊपर पावर रहे और संख्या के अंत में क्या दिख रहा है, जीरो। हम क्या लिखे कि जिस संख्या के अंत में जीरो हो, एक हो, पांच हो और छह हो, इन चारों में से कोई भी एक हो जाए तो ऐसे में यूनिट डिजिट क्या रहता है, यही रहेगा, या फिर यूनिट डिजिट सेम रहेगा। सेम मतलब जो संख्या के अंत में हो। पंद्रह सौ सत्तर में अंत में जीरो है, जीरो पे पावर सिक्सटी सेवन है, तो यूनिट डिजिट क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। एक और एग्जांपल की बात करें, जैसे मान लीजिए कि छह सौ पच्चीस रहता और छह सौ पच्चीस पर पावर थ्री एट सेवन नाइन कुछ भी रहता और इसमें यूनिट डिजिट पूछता, तो हम क्या बोले जीरो एक पाँच छः, इन चारों में से कोई भी हो, तो अभी क्या है पाँच है, तो अंत में पाँच है, पाँच के ऊपर कोई भी पावर रहे तो यूनिट डिजिट पाँच हो जाएगा। ऐसे कंडीशन में कहिए सर पाँच जीरो एक पाँच छः के अलावा कोई और हो तो वो भी हम बताएंगे आगे चल के। यहाँ तक आप समझ में आ रहा है आप सभी को, नहीं ना छूटेगा। तो जब इस तरह के सवाल कभी भी आए तो बनना है भाई मांझी द माउंटेन मैन, और ऐसे करेंगे इस तरह के प्रश्नों का सॉल्यूशन। अगले प्रश्न की बात करें सात सौ, देखिए अभी अभी हम बोले जीरो एक पाँच छः, इन चारों में से कोई भी हो, तो देखिए करें अभी क्या है सेवन एट वन और इसके ऊपर पावर अस्सी है, तो आप ये बताओ कि अंत में क्या है भाई? कहेंगे सर अंत में एक है, तो एक के ऊपर कोई भी पावर हो यूनिट डिजिट एक ही होता है, और जीरो एक पांच छह होगा ना, जैसे मान लीजिए वन सेवन एट सिक्स और इसके ऊपर power two nine eight seven six four three six, इतनी बड़ी संख्या हो तो यूनिट डिजिट क्या होगा, छः होगा। क्यों? क्योंकि अंत में जीरो एक पाँच छः में कोई एक है वो छः है। ठीक है, तो ऐसे में याद रखिएगा कि इस तरह की जब संख्याएं आए, अंत में जीरो हो, एक हो, पाँच हो, छः हो, तो यूनिट डिजिट परिवर्तन नहीं होता है, वही अंतिम वाला हो जाता है। एक था तो एक हो गया, छः था तो छः हो गया, पाँच रहेगा तो पाँच हो जाएगा और जीरो रहेगा तो जीरो। इसके अलावा कोई और हो, जैसे मान लीजिए, अच्छा ये भी ये भी सिंपल समझ चुके हैं आप कि अंत में पाँच है, टू नाइन टू फाइव है, टू नाइन टू फाइव है और इसके ऊपर पावर सिक्सटी फाइव है, तो सिंपल सी बात है यूनिट डिजिट क्या होगा जी? कहेंगे सर अभी अभी आपने बोला यूनिट डिजिट वही रहेगा जो अंत में रहेगा, लेकिन इसके अलावा अच्छा ये भी है बारह सौ छियालीस, वन टू फोर सिक्स है और इसके ऊपर पावर एटी फाइव है, कोई फर्क नहीं पड़ता कि पावर क्या रहता है, सिर्फ अंतिम संख्या देखिए छः है तो यूनिट डिजिट छः ही होगा। ठीक है, आगे बढ़ते, लेकिन अब समस्या आ गई कि सर अंत में ना तो जीरो है, ना तो एक है, ना तो पाँच है, ना तो छः है, अब अंत में अंतिम संख्या चेंज हो गया, अंत में दो है। तो आइए ऐसे प्रश्नों को अब हम सॉल्व करेंगे और ऐसे प्रश्नों का क्या सॉल्यूशन होता है वो हम बताएंगे। सवाल है nine five two, nine five two to the power sixty seven है, ठीक है ना, और इसका आपसे क्या पूछा गया है, यूनिट डिजिट पूछा गया है। देखिए यूनिट डिजिट मतलब एक आखिरी अंक या फिर कहिए इकाई अंक। आप याद रखिएगा कितनी भी बड़ी संख्या क्यों ना हो, मतलब सिर्फ अंतिम वाली संख्या से होता है, क्योंकि पावर इसी के ऊपर लिया जाता है। तो नौ सौ बावन ना लेकर हम अंतिम संख्या दो लेंगे। और याद रखिएगा कि जब जीरो एक पाँच छः ना हो, बिल्कुल भी नहीं है, दो है तो दो ले लिए। और याद रखिएगा जो पावर होता है ना, पावर में चार से डिवाइड किया जाता है, चार से भाग देना होता है। और भाग देने के बाद हमें ये नहीं देखना है कि भाग कितने बार में लगा, हमें ये देखना है कि भाग लगकर रिमाइंडर के रूप में कितना बचा। तो याद रखिएगा कि भाई ये आपको सोलह चक चौसठ में कटेगा, चौसठ तीन सड़सठ, यानी शेष कितना बच गया, तीन बच गया। और हमें रिमाइंडर ही देखना है, शेषफल ही देखना है। तो चौसठ सड़सठ में चार से भाग लगाएंगे तो सोलह चक चौसठ, सोलह चक चौसठ, शेष बच गया तीन, क्योंकि ये सड़सठ है। और जो शेष बचा उसके ऊपर, ये दो के ऊपर वो शेष वाला पावर रख दीजिए, तो दो का क्यू आठ होगा, तो दो का क्यू आठ होगा तो यूनिट डिजिट भी आठ ही होगा। ये उम्मीद है कि यहाँ तक मैंने जो भी आपको पढ़ाया है वो सारी चीजें बिल्कुल स्पष्ट रूप से आपको समझ में आ रही हो।
तो यूनिट डिजिट से रिलेटेड कोई भी सवाल हो, आज एक वीडियो जो आज मैं आपको पढ़ा रहा हूँ वो आप देख लो, आपकी सारी समस्या एकदम सॉल्व हो जाएगी। One two six four to the power forty eight sixty eight, तो मैंने क्या बोला कि अंतिम संख्या से मतलब रखना है। अंतिम में क्या है डियर, अंतिम में फोर है, तो आप सॉल्यूशन में आप बारह सौ चौसठ ना लिखकर अंतिम संख्या चार लिखिए और चार पर पावर अड़सठ करिएगा। और मैंने बोला जो पावर रहता है, क्योंकि जीरो एक पाँच छः नहीं है, ये चार है, तो चार का एकदम सिंपल रूल कि आपको पावर वाली संख्या में चार से भाग देना होता है, ठीक है। तो ब्रैकेट के अंदर कितना है चार, और आप ये देखिए कि सर हम चार से भाग देते हैं, ठीक है ना, हम चार से भाग देते हैं तो सत्रह बार में कट जाएगा सत्रह चक अड़सठ, सही बात है ना, सत्रह बार में कट जाएगा सत्रह चक अड़सठ, लेकिन शेष बच गया, शेष क्या बच गया जीरो। तो एक और समाधान सर अगर हम चार पर पावर जीरो रखते हैं तो मान एक आएगा जो ऑप्शन में भी नहीं है, लेकिन याद रखिएगा कि जब पावर वाली संख्या में, जो भी पावर में हो, यहाँ पे अड़सठ है, पावर वाली संख्या में अगर चार से पूरा पूरा भाग लग जाए तो पावर में जीरो ना लिखकर हम चार लिखें। नोट करके कॉपी में लिखिएगा कि अगर पावर वाली संख्या में अगर हम चार से भाग देते हैं और पूरा पूरा भाग लग जाए तो पावर में जीरो ना लिखकर, पूरा पूरा भाग लगेंगे तो शेष जीरो बचेगा ना, सत्रह चौका अड़सठ। तो आप याद रखिएगा कि चार पर पावर जीरो ना लिखकर, point to be noted my dear student, आपको चार पर पावर चार लिखना होगा। और चार पर पावर चार लिखेंगे तो चार चक सोलह, सोलह चक्की चौसठ, चौसठ चक्की दो सौ छप्पन कह लीजिए या टू फाइव सिक्स कर लीजिए, जैसे समझ में आए। आपको यूनिट डिजिट क्या मिला, आपको दो सौ छप्पन में इकाई अंक छः मिला, जो सी नंबर ऑप्शन है। समझिए मेरी बात, अगर पूरा पूरा कट जाए, एकदम ध्यान से सुनिए, अगर पूरा पूरा कट जाए तो यूनिट डिजिट जीरो ना लिखकर चार लिखा जाता है, पूरा पूरा कटने पर, चाहे वो कितना बार में कटे उससे कोई मतलब नहीं, सत्रह बार में कटे, सत्ताईस बार में कटे, बीस बार में कटे, पच्चीस बार, अगर पूरा पूरा कट जाता है तो यूनिट डिजिट जीरो ना, सॉरी पावर में जीरो ना लिखकर आपको पावर में चार लिखना हो, चाहे यहाँ पे कुछ भी हो उससे मतलब नहीं है, पावर में चार लिखना हो, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखिए, करें सॉल्यूशन। आपको पता है कि आपको मतलब पंद्रह सौ सात में सिर्फ सात से मतलब है, seven to the power, power चालीस है और चालीस में चार से भाग देना है गुने, यहाँ पर भी आपको इसी चार से मतलब है, to the power eighty one divided by four. अभी समझिए मेरी बात कि भाई ये आप तो कट जाएगा, दस चक चालीस शेष बचेगा जीरो, और ये बीस चक अस्सी शेष बचेगा एक। तो मैंने बोला था कि जब पूरा पूरा कट जाए शेष जीरो बचे तो ऐसे कंडीशन में पावर जीरो ना लिखकर चार लिखा जाता है, मैंने बोला था, बिल्कुल बोला था। गुणे यहाँ तो भाई ईमानदारी पूर्वक बीस चक अस्सी एक शेष बच रहा है तो एक करेंगे, सात पर पावर चार, सत सत्ते उनचास, उनचास का नौ, उनचास सत्ते नौ सत्ते तिरसठ का तीन, और तीन सत्ते देखिए समझिए, सात पर पावर चार का मतलब सात गुणे सात गुणे सात गुणे सात, सात सत्ते उनचास के नौ, क्योंकि हमको इकाई अंक से मतलब है, नौ सत्ते तिरसठ के तीन और तीन सत्ते इक्कीस का एक, यानी सात पर पावर चार करेंगे तो इकाई अंक एक बचेगा और गुणे चार पर पावर एक करेंगे तो चार हो जाएगा, चार गुणे एक जो है वो आपको चार ही बनाकर देगा, यानी आपको पहला नंबर ऑप्शन आपका उत्तर है।
तो इस तरह से जब सवाल पूछे जाए यूनिट डिजिट के, आप बना सकते हैं। आगे बढ़े, कोई दिक्कत कोई परेशानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए। तो ये छोटे छोटे शॉर्ट्स मेथड है जिसके अकॉर्डिंग, जिसके थ्रू आप किसी भी संख्या का यूनिट डिजिट फाइंड आउट कर सकते हैं। अभी और कुछ सीखना है हमें आज के क्लास में, ठीक है। हम आगे बढ़े, सब लोग तैयार हैं, रेडी? चलो भाई, सवाल है बारह सौ सैंतीस पर पावर अट्ठाईस। देखो समझो इस चीज को, आ जाओ, रेडी? नहीं छूटना चाहिए ऐसा सवाल। तो बारह सौ सैंतीस में मतलब किससे होना चाहिए? सात से, क्योंकि हमें इकाई अंक चाहिए, सेवन टू दी पावर. आपको पता है कि सत्ताईस में चार से भाग देंगे, सत्ताईस में चार से भाग देंगे तो चार सत्ते अट्ठाईस, सॉरी अट्ठाईस में चार से भाग देंगे तो चार सत्ते अट्ठाईस, शेष बच गया जीरो, शेषफल जीरो, तो जीरो बचने पर पावर जीरो नहीं चार रखा जाता है, मैंने ये नियम बताया है, ठीक है। पंद्रह सौ तिरासी में मतलब होना चाहिए तीन से, और अड़तालीस में चार से भाग देंगे तो बारह चक्का अड़तालीस, शेष बचेगा जीरो, जब शेषफल जीरो बचे तो पावर चार रखना चाहिए। सात पर पावर चार, सात सत्ते उनचास, अभी अभी हमने किया है कि भाई सात पर पावर चार करने पर यूनिट डिजिट एक बचता है, क्योंकि सात सत्ते उनचास के नौ, नौ सत्ते तिरसठ के तीन और तीन सत्ते इक्कीस के एक, तो आपको यूनिट डिजिट एक बचेगा। और तीन पर पावर चार, तीन तिया नौ तिया सत्ताईस तिया इक्यासी, इक्यासी का एक, तीन तिया नौ, नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस तिया इक्यासी, एक गुने एक जो है वो आपको यूनिट डिजिट एक ही बनाकर देगा, जो डी नंबर ऑप्शन में है। सबको आ रहा है समझ में? सभी विद्यार्थी हमारे एप्लीकेशन को जरूर इंस्टॉल करेंगे जो हमारे प्ले स्टोर पर अवेलेबल है, DREAM Classes Official. वहाँ पे बहुत जल्द हम कुछ नई नई चीज़ें लेकर आ रहे हैं, हमारे साथ और भी सर जुड़ रहे हैं जीके जीएस के, ठीक है। कल सुबह दस बजे से आपको जीके जीएस का स्पेशल मैराथन देखने को मिलेगा, चाहे वो बीपीएससी टीआरई फोर हो, बिहार एसएससी, बिहार सीजीएल हो, बिहार दरोगा हो, बिहार पुलिस हो, सभी एग्जाम्स के लिए, ठीक है। पूरी टीम संगठित हो रही है, तो आप लोग अपनी तैयारी को थोड़ा और कंटिन्यू कर दे, थोड़ा और धाकड़ तरीके से कर ले, ठीक है। देखिए दो सौ अंठावन पर पावर सौ है, तो आपको दो सौ अंठावन में मतलब कहाँ से होना चाहिए, ठीक है ना, आपको मतलब होना चाहिए आठ से, और आपको पता है कि पावर सौ है तो आठ में चार से, सौ में चार से भाग देंगे, पच्चीस बार में शेषफल बचेगा जीरो, और जब शेषफल जीरो बचता है तो पावर आठ रखा जाता है। प्लस पंद्रह पाँच सौ सैंतालीस में मतलब होना चाहिए सात से, और आपको पता है कि चार से भाग देंगे तो इक्कीस चक चौरासी, शेषफल बचेगा जीरो, और जब शेषफल जीरो बचता है तो पावर चार रखना चाहिए, ये नियम हमेशा याद रखिएगा, ठीक है। तो आठ पर पावर चार, अठी अठी चौसठ, देखिए आठ पर पावर चार कैसे होता है, आठ गुने आठ गुने आठ गुने आठ, इतना लिखना, अठी अठी चौसठ के चार, चार अठी बत्तीस के दो, और दो अठी सोलह के छः, ठीक है, सही है ना, अठी अठी चौसठ के चार, चार अठी बत्तीस, बत्तीस के दो, दो अठी सोलह, सोलह के छः, तो ये पावर छः हो जाएगा। प्लस सात पर पावर चार, सात सत्ते उनचास, सत्ते तीन सौ तैंतालीस, ठीक है ना, सात गुने सात गुने सात गुने सात, समझ रहे हैं ना, हाँ। तो सात सत्ते उनचास के नौ, नौ सत्ते तिरसठ के तीन, और तीन सत्ते इक्कीस के एक, ठीक है। तो छः जोड़ एक है तो आपको यूनिट डिजिट सात होना चाहिए, जो डी नंबर ऑप्शन में उपलब्ध है।
वीडियो बिना लाइक शेयर किए मत जाइएगा, एक बहुत बड़ी सीरीज हमने चलाई है जो आपको दिख रहा है, ठीक है। ये तीसरा ट्रिक है, ऐसे ऐसे सैकड़ों ट्रिक हम आपको करके देंगे, ये मेरा वादा रहा, ठीक है। सैकड़ों ट्रिक, वो भी चैप्टर वाइज आपको करके देंगे। बस आपका साथ चाहिए, आपका सहयोग चाहिए, आपका कंटिन्यू क्लास चाहिए। आप रेगुलर पूरा देखिए और एग्जाम में बैठ कर आइए, बैठ कर आइए, फिर आपको लेवल पता चलेगा हम क्या पढ़ाते हैं और क्या कॉन्सेप्ट देते हैं, वो चीज़ आपको पता चलेगा, ठीक है। यहाँ पढ़ाया नहीं जाता है, गणित को मक्खन बनाया जाता है। अब तो हमारी पूरी टीम आ चुकी है और भी टीचर्स हमारे साथ अच्छे अच्छे जुड़ रहे हैं जो आपको बेहतर से बेहतर कंटेंट देंगे, ठीक है। तो हमारे साथ आप बने रहे। चलिए, तेरह सौ तिहत्तर पर पावर छत्तीस है, तिहत्तर में तेरह सौ तिहत्तर में मतलब तीन से होना चाहिए, और छत्तीस में चार से भाग देंगे नौ बार में, शेषफल जीरो बचेगा, और जब शेषफल जीरो बचे तो पावर चार रखा जाता है, ठीक है। यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं। माइनस चौदह सौ बयालीस में मतलब होगा दो से, और बीस में चार से भाग देंगे चार पच्चीस बीस, शेषफल जीरो और जीरो बचे तो चार रखना है। देखिए जब माइनस प्लस की बात हो ना तो पूरा सॉल्व कर लीजिए। कैसे, तीन पर पावर चार, तीन तिया नौ तिया सत्ताईस तिया इक्यासी, तो आप पूरा इक्यासी लिख दीजिए, नहीं तो इक्यासी का एक लिख दीजिएगा तो गुना भाग में ठीक है, लेकिन जोड़ घटाव में गड़बड़ हो जाएगा। दो पर पावर चार, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह, अब इक्यासी में सोलह, ग्यारह में से छः गया पाँच, यानी पैंसठ, और आपको पैंसठ में यूनिट डिजिट क्या दिख रहा है, यूनिट डिजिट पाँच दिख रहा है, क्योंकि पैंसठ के आखिरी अंक में पाँच होता है। एकदम मक्खन करके देंगे गणित को, बस आप बने रहिए, देखते रहिए, चीजों को समझते रहिए। यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत मुझे नहीं लग रहा है कि होना चाहिए, नहीं बड़े डियर, कोई दिक्कत कोई परेशानी बिल्कुल नहीं। चलिए, तीन पर पावर संतावन, तो तीन पर पावर संतावन में चार से भाग देंगे तो तेरह चक बावन, चौदह चक छप्पन, शेष कितना बचा एक, ठीक है ना, शेष बचा एक, तो तीन पर पावर एक हो जाएगा, गुने चार पर पावर पैंसठ में चार से भाग देंगे सोलह चक चौसठ, शेष बचेगा एक, तो चार पर पावर एक। और आपको पता है कि 125 पर कोई भी पावर हो, पाँच है ना, पाँच के ऊपर कोई भी पावर हो यूनिट डिजिट पाँच होता है। और आपको मैंने बताया नवासी पर पावर तेरह, तो चार नवासी है ना, नवासी भागे चार करेंगे, चार तीन बारह, शेष बचेगा नवासी में नौ, नौ पर पावर एक। चलिए तीन पर पावर एक तीन, चार पर पावर एक चार, पाँच पर गुने पाँच और नौ गुने नौ, चार तिया बारह, बारह पच्चीस साठ, साठ नंबर चौवन, पाँच सौ चालीस, यूनिट डिजिट जीरो, ठीक है। और ये आपको तेरह नंबर। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको बहुत बेहतरीन लग रहा होगा। आप हमारे एप्लीकेशन ड्रीम, ठीक है ना, DREAM CLASSES OFFICIAL, ये आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगा और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, इसको ज़रूर इंस्टॉल करिएगा। और यहाँ पर बहुत सारे बैचेस आपको फ्री में मिलेंगे, बहुत सारे नोट्स वाले सेक्शन में आप जाकर जाकर देखिए, आपको बहुत सारे नोट्स और पीडीएफ, बहुत अच्छी अच्छी किताबें, टाइप वाइज नोट्स, ट्रिक वाले नोट्स, अच्छे अच्छे नोट्स उपलब्ध होंगे। इसके साथ साथ आपके लिए एक बैच आया है, ठीक है ना, और वो बैच है फाउंडेशन बैच, ठीक है। इस बैच को आप जरूर ज्वाइन करिएगा जो 25 अक्टूबर से शुरू हो रहा है। और आज की वीडियो बहुत शानदार रही होगी।
नेक्स्ट वीडियो बहुत जल्द हम आपके लिए लेकर आएंगे तो बहुत शानदार होने वाला। Okay, hello my dear students, एक और वायरल ट्रिक हम आपके लिए लेकर आ चुके हैं नंबर सिस्टम का ये चौथा ट्रिक, और आज बहुत ही शानदार टॉपिक लेकर आए हैं। और टॉपिक है भाई नंबर ऑफ जीरो, जैसे एक गुने दो गुने तीन गुने चार, यहाँ थोड़ा मिस्टेक था इसलिए हमने इसको यहाँ लिख दिया। सवाल है एक गुने दो गुने चार गुने पांच और ये डॉट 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 जाएगा उन्नीस गुने बीस, मतलब एक से लेकर जितनी भी संख्याएं हैं बीस तक उनको अगर आपस में गुना करें तो गुणनफल में शून्यों की संख्या, शून्य का नहीं, अल्फा बीटा नहीं, शून्य, जीरो पूछ रहा है, नंबर ऑफ जीरो, शून्यों की संख्या, मतलब एक गुने दो गुने तीन गुने चार गुने पांच और dot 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 उन्नीस बीस तक गुना करेंगे तो एक से बीस तक सभी संख्याओं को अगर गुना किया जाए तो अंतिम में, ठीक है ना, अंतिम में कुल कितने शून्य आएंगे, कुल कितने जीरो आएंगे। तो इस प्रश्न के सॉल्यूशन की बात करें तो मैं आपको एक SHORT TRICK बताता हूं। देखिए कि शुरुआत एक से हुई और गया कहां तक, बीस तक। आपको क्या करना है, अगर नंबर ऑफ जीरो शून्य की संख्या अगर ज्ञात करनी हो तो आपको क्या करना है, जहां तक गया है उसमें डिवाइडेड बाई फोर फाइव कर दीजिएगा, सॉरी, तो पांच चक बीस, यानी आप अगर एक से बीस तक सभी संख्याओं को आपस में गुना करिएगा तो अंतिम में कितना जीरो आएगा, चार जीरो। अभी तो रुको, अभी बहुत कुछ सीखना है। अब इसी में जैसे मान लीजिए एक सवाल दे दे हम, ठीक है, एक सवाल हम अपने मन से लिख दे कि भाई <clears throat> एक गुने दो गुने तीन गुने चार गुने dot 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 चालीस तक हो, thirty nine into thirty four लिख दो या डायरेक्ट थर्टी फोर, ठीक है। इसके गुणनफल में कितने जीरो होंगे, सेम सवाल है, बस बीस गए थे इस बार चालीस गए। मैंने क्या बोला, जो अंतिम संख्या है चालीस उसमें आप पांच से डिवाइड कर दीजिए तो पन्नी अठी चालीस। लेकिन याद रखिएगा ये आठ आंसर नहीं है, पांच से तब तक भाग देते रहेंगे तो संख्या है उसमें पांच से भाग देंगे, सॉल्व करके आठ आया, पन्नी अठी चालीस। पांच तक तब पांच से तब तक भाग देते रहेंगे जब तक वो पूरा पूरा कट ना जाए और भाग लगना बंद ना हो जाए, या सीधे सीधे कहो कटने की बजाय भाग लगना बंद ना हो जाए। तो अब आठ बचा, आठ में से पांच से भाग देंगे, पांच एक कम पांच, वो अलग बात है कि शेष तीन बचा, हमें शेष से कोई लेना देना नहीं है। अब एक ही बार में कटा ना, अब तो पांच से भाग नहीं लगेगा, तो इसमें नंबर ऑफ जीरो इन दोनों को आपस में जोड़ दीजिएगा, कितने होंगे, नौ शून्य होंगे। मतलब एक से चालीस तक गुना करेंगे तो नौ ठो जीरो होगा, एक से बीस तक गुना करेंगे तो चार ठो जीरो होगा। अभी तो बहुत कुछ सीखेंगे, अभी तो शुरुआत ही हुई है। एक गुने दो गुने तीन गुने चार, अभी देखिए अस्सी तक गए हैं, ठीक है। और इसके गुणनफल में नंबर ऑफ जीरो शून्यों की संख्या, तो आपको क्या करना है कि शून्यों की संख्या चाहिए, नंबर ऑफ जीरो चाहिए, एकदम सिंपल सी बात करेंगे तो नंबर ऑफ जीरो की बात करेंगे तो हम क्या करेंगे कि भाई अस्सी है, अस्सी तक गए हैं, अस्सी में पांच से भाग देंगे सोलह बार में, फिर सोलह में पांच से भाग देंगे, भागफल कितना आता है वो देखना है, रिमाइंडर तो पहले में तो ऐसे भी लग जाएगा। तो भाई पाँच, सोलह में से पाँच से भाग देंगे तो पाँच तिया पंद्रह तीन बार में, अब एक शेष बच गया उससे हमें कोई लेना देना नहीं है, पाँच तिया पंद्रह एक, अब एक शेष बचा या फिर तीन शेष बचा, क्या मतलब हर बार जो भागफल आएगा उसमें पाँच से भाग देकर देखेंगे। तो अस्सी में पाँच से भाग दिए सोलह, फिर सोलह में पाँच से भाग दिए पाँच तिया पंद्रह, अब तीन से तीन में पाँच से भाग लगेगा नहीं, अब नहीं लगेगा तो इन दोनों को जोड़ दीजिए, नंबर ऑफ जीरो, शून्यों की संख्या कितनी हो गई, उन्नीस हो गया। यहाँ तक पहले आप लोग देखिए और यहाँ तक एकदम बिल्कुल समझ में आ रहा है। अभी तो बहुत सारे सवाल, बहुत सारे कॉन्सेप्ट बाकी है आज के क्लास में, और एकदम इस नंबर सिस्टम को एक बहुत बड़ा मैराथन बनाना है। कम से कम 30-40 क्लास हम आपको नंबर सिस्टम पर पहले पढ़ाएंगे, भले उसके लिए जितना समय लगे। और यही वीडियो वाले सेक्शन में ही पूरा दिखेगा आपको। लाइव सेक्शन में तो लाइव क्लास हो रही है, लेकिन वीडियो वाला सेक्शन में थोड़ा एक्टिव हो जाइए आप लोग, सुनिए मेरी बात, थोड़ा एक्टिव हो जाइए। नंबर सिस्टम के ऊपर 40-50 क्लास करवाएंगे, 50 क्लास 50 ट्रिक, और हर ट्रिक में एक नया टॉपिक क्लियर होगा और आपके लिए ये वरदान साबित होगा। ये चौथा क्लास है, पीछे तीन क्लास अगर आपको देखना है तो हमारे चैनल DREAM COMPETITIVE CLASSES पर जाकर लाइव सेक्शन मत ढूंढिएगा, वीडियो वाला सेक्शन ढूंढिए, आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो एक गुणे दो गुणे तीन गुणे चार और सौ तक में बताना है कि शून्यों की संख्या कितनी होगी, नंबर ऑफ जीरो कितना होगा। तो आपको नंबर ऑफ जीरो चाहिए, ठीक है ना, नंबर ऑफ जीरो चाहिए, शून्यों की संख्या चाहिए, तो सौ तक चाहिए तो सौ में पहले पांच से भाग दीजिएगा, ट्वेंटी बार में, बीस बार में, फिर बीस में आप पांच से भाग दीजिएगा, जो भागफल आया उसमें चार बार में, अब चार से पांच में भाग लगेगा नहीं, चार चार में पांच से भाग लगेगा नहीं, तो इन दोनों को जोड़िएगा, नंबर ऑफ जीरो कितने होंगे, शून्यों की संख्या कितने हो गई, शून्यों की संख्या चौबीस हो गई, जो बी नंबर ऑप्शन में है। नंबर ऑफ जीरो क्या हो गया, ट्वेंटी फोर हो गया। तो इस तरह से ऐसे सवालों को यूं चुटकियों में हल कर सकते हैं डियर, आप देख पा रहे हैं। ठीक है, समझ में आ गया कि ये पूरा मैराथन मैं बता रहा हूं ना, तीस से ज्यादा क्लास में नंबर सिस्टम सिंप्लीफिकेशन कैलकुलेशन के ऊपर लेने वाला हूं, तीस चालीस क्लास, और सब में यही दस बारह अच्छे अच्छे सवाल होंगे और सब अलग अलग टॉपिक के होंगे। ठीक है, एक दो तीन चार पांच गुना करते हुए पांच सौ तक गए, और आपको फिर से चाहिए वही सॉल्यूशन में एकदम नंबर ऑफ जीरो चाहिए, शून्यों की संख्या, शून्य का मत समझिएगा, ये मत सोच लेना कि शून्य का पूछ रहा है अल्फा बीटा, अल्फा बीटा नहीं पूछ रहा है, नंबर ऑफ जीरो पूछ रहा है। मैंने क्या बोला, पहले पांच सौ में पांच से भाग दीजिए, एक से लेकर हम पांच सौ तक गए, पांच से भाग देंगे सौ, फिर सौ में पांच से भाग देंगे तो बीस, और बीस में फिर पांच से भाग देंगे तो चार बार में, तो सौ प्लस बीस एक सौ बीस, एक सौ बीस और चार सबको अगर हम जोड़ते हैं तो ये वन टू फोर बनाकर देगा, एक सौ चौबीस बनाकर देगा। कितने होंगे नंबर ऑफ जीरो, शून्यों की संख्या एक सौ चौबीस होगी। बिल्कुल समझ में आ रहा है? यस या नो में जवाब दीजिए सभी विद्यार्थी, हाँ या ना में उत्तर करिए, आगे बढ़े। चलिए अगले प्रश्न की बात करते हैं। एक गुणे दो गुणे तीन गुणे चार गुणे पांच, इस बार एक हजार तक जाएंगे। चलिए कोई बात नहीं, मैंने ऑलरेडी सबके ऊपर एक ही ट्रिक बोला है। मैंने बोला पहले हजार में पांच से भाग दे दो, कहेंगे गुरुजी 200 बार में कटेगा, फिर 200 में 5 से भाग दे दो तो गुरुजी 40 बार में कटेगा, फिर 40 में 5 से भाग दे दो, पन्नी अट्ठी चालीस, आठ बार में कटेगा, आठ से पांच में भाग दे दो, आठ एक पांच एक कम पांच, एक ही बार में कटेगा ना, भले तीन शेष बच जाए वो अलग चीज है। अब सबको जोड़ देंगे, 240, 48 और एक उनचास, 249, यानी नंबर ऑफ जीरो, शून्यों की संख्या जो होगी वो दो सौ उनचास होगी। आप देख लीजिए नंबर ऑफ जीरो, शून्यों की संख्या जो होगी वो दो सौ उनचास होगी। बिल्कुल समझ में आ रहा होगा, गणित आपका करेंगे आज मक्खन, ठीक है। देखिए दो गुणे चार गुणे छह डॉट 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 सौ तक, लेकिन आप देखिए एक से पांच तक जितने भी सवाल आपने सॉल्व किए वो सारे नेचुरल नंबर थे, ठीक है, गिनती की संख्याएं थी एक दो तीन चार पांच, एकदम सीरियल। लेकिन छठा सवाल जैसे ही दिखा, अब हमें ये दिखने लगा कि सम और विषम की चर्चा हो रही है। यहां क्या दिख रहा है, जस्ट अ सेकेंड, आप बनाइए पहले इसको। हाँ, यहां क्या दिख रहा है, दो चार छह आठ दस बारह, वैसे ही होगा। तो आपको जो है सब सम दिख रहा है, विषम नहीं दिख रहा है। यहां तक जो सब दिख रहा था वो सम विषम पूरा, ये नेचुरल नंबर है। अब चर्चा सम पे आ गई है, तो दो से लेकर सौ तक के गुणनफल में आपको भी पता होता है कि सम संख्या पचास होती है और विषम संख्या पचास होती है। सही बात की गलत बात कहेंगे सर बिल्कुल सही। सौ तक के गुणनफल में दो चार छह आठ डॉट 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 सौ तक के गुणनफल में पचास ठो सम होता है और पचास ठो विषम होता है। बात एकदम क्लियर। और इसी में आपको नंबर ऑफ जीरो चाहिए, ठीक है। तो इस प्रश्न के सॉल्यूशन की बात करेंगे, इसमें गुणनफल में सॉरी शून्यों की संख्या नंबर ऑफ जीरो चाहिए, तो आपको करना कुछ नहीं है कि भाई पचास वो सम है पचास वो विषम है, तो हम तो सम की चर्चा कर रहे हैं, तो यहाँ पर संख्याएं तो पचास ही होगी, भले सौ तक गए लेकिन संख्या तो पचास ही है, क्योंकि दो के बाद चार है, चार के बाद छह है, छह के बाद आठ दस बारह चौदह सोलह अठारह बीस, एक एक गैप छूट रहा है ना, तो हम तो पचास संख्या, तो यहाँ सौ ना लेने की बजाय हम पहले पचास लेंगे, पचास में पांच से भाग देंगे दस बार में, और फिर दस लेंगे, दस में पांच से भाग देंगे पांच दूनी दस दो बार में। ये जुटकर आपको जो आएगा वो बारह संख्याएं होगी, या सॉरी बारह जीरो होगा, नंबर ऑफ जीरो कितने होंगे बारह। सोचिए मैंने सौ क्यों नहीं लिया, अरे भाई दो चार छह आठ है ना, विषम संख्याएं नहीं है इसमें, इसमें सिर्फ सम संख्या, और एक से सौ के गिनती में पचास सम पचास विषम, बच्चा बच्चा जानता है ये तो चीज, ठीक है। तो सम संख्याएं कितनी होगी पचास, और उसमें नंबर ऑफ जीरो कितने आएंगे बारह, जो आपके बी नंबर ऑप्शन में। दो चार छह इस बार भी वही है, तो पाँच सौ तक की गिनती है, पाँच सौ की गिनती में सबको पता है कि सम संख्याएं ढाई सौ होगी और विषम संख्याएं भी ढाई सौ ही होगी। विषम संख्याएं कितनी होगी, ढाई सौ ही होगी। तो एकदम सिंपल सा फंडा है कि भाई अगर सॉल्यूशन करें और नंबर ऑफ जीरो की बात करें तो ढाई सौ में पाँच से भाग देंगे पचास बार में, पचास में पाँच से भाग देंगे दस बार में, दस में पाँच से भाग देंगे दो बार में, ये सबको जोड़ दीजिए, पचास दस साठ दो बासठ, यानी नंबर ऑफ जीरो कितने होंगे, शून्यों की संख्या सिक्सटी टू होगी। यहां तक क्लियर है? यहां तक क्लियर है ये? चलो आगे बढ़े, अगले प्रश्न की बात करें। देखिए एक गुणे तीन गुणे पांच गुणे सात गुणे नौ। अब देखिए आपके मन में पहले क्या दौड़ा होगा, आप मांझी द माउंटेन मैन बन गए एकदम, नहीं आपके मन में दौड़ा होगा सर निन्यानवे यानी सौ तक मानकर चलिए, सौ गो में पचास गो सम पचास गो विषम, और आप एकदम तुरंत पचास बटे पाँच, फिर दस आया दस बटे पाँच, दो आया बारह, आप एकदम धाए धाए लिखे होंगे दो आंसर बारह आंसर। लेकिन ये गड़बड़ है, गड़बड़ कहाँ है डियर आप समझो, ठीक है ना। गड़बड़ आपने कहाँ करी है ये समझिए कि भाई ये यहाँ पर जो दिख रहा है डियर वो सम संख्याएं नहीं है, वो सारे के सारे विषम संख्याएं हो। और याद रखिएगा नोट करके, क्योंकि सम संख्या नहीं है, सभी विषम संख्याएं हैं, तो याद रखिएगा कि विषम संख्याओं को, विषम संख्याओं को आपस में गुना करने पर, आपस में गुना करने पर, विषम संख्याओं को आपस में गुना करने पर कभी भी शून्य नहीं आता है, शून्य नहीं आता है, यानी नंबर ऑफ जीरो एक भी नहीं होगा। जैसे एक गुने तीन गुने पांच गुने सात गुने नौ गुने ग्यारह, आप करके देख लीजिए, नाक रगड़ जाइएगा, निन्यानवे तक गुना करिए, अंतिम में एक भी जीरो नहीं मिलेगा। तीन एकम तीन, तीन पचे पंद्रह सते पचोतल से करते जाइए करते जाइए, आप सौ तक क्या हजार करोड़ों लाखों चल जाइएगा। अब सीधा याद रखिएगा, जीरो चाहिए तो या तो सम विषम दोनों होगा या सिर्फ सम होगा। ओनली विषम कभी भी अंतिम में जीरो ला कर नहीं देगा। कैलकुलेटर है ना, करिए एक गुने तीन गुने पांच गुने सात, करते जाइए, थक जाइएगा लास्ट तक, लेकिन अंतिम में जीरो एक भी नहीं देखेगा। यानी इसका उत्तर ना तो बारह होगा, इसका उत्तर ना तो दस होगा, ना तो आठ होगा, इसमें एनओटी होगा या फिर ऑप्शन में रहता कि कोई शून्य नहीं होगा। आप नोट में लिख सकते हैं कि कोई जीरो अंत में नहीं होगा, कोई जीरो अंत में नहीं होगा, शून्यों की संख्या नहीं होगी। ये बात अब एकदम बिल्कुल याद रखिएगा। अगले प्रश्न की बात, ठीक है, समझ में आया क्यों? क्योंकि विषम संख्या का गुणनफल कभी भी अंत में जीरो नहीं आता है। जो आ जाए एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ कुछ भी आ सकता है, लेकिन जीरो नहीं। एक तीन पांच सात, सेम क्वेश्चन है ना, एक तीन पांच सात गुना, हाँ हाँ सेम क्वेश्चन है, एक तीन पांच सात नौ गुने।
गुणनफल में शून्यों की संख्या गड़बड़ है, इसमें भी आंसर क्या हो जाएगा, एक ई बना लीजिए और लिखिएगा जीरो आंसर। चलिए एकदम हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ कह रहे हैं डियर, अभाज्य सॉरी सम संख्याएं, हाँ सम विषम दोनों रहेगा तब ठीक है, सम नहीं सॉरी विषम संख्याएं, विषम संख्याओं का गुणनफल कभी भी अंत में जीरो लाकर नहीं देगा, ये गारंटी है भाई, ठीक है। हाँ चलो आगे बढ़ते हैं। एक का स्क्वायर, दो का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर, चार का स्क्वायर, पांच का स्क्वायर, डॉट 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 छह तक के स्क्वायर में शून्यों की संख्या नंबर ऑफ जीरो चाहिए। देखो करना क्या है, ठीक है ना, ये छह होना चाहिए, दस होना चाहिए, ये छह काटिए, टाइपिंग थोड़ी सी मिस्टेक है टीम की, दस तक का स्क्वायर आप लिखिए, ठीक है। एक का स्क्वायर गुने दो का स्क्वायर गुने तीन का स्क्वायर, चार का स्क्वायर, पांच का square, dot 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 दस तक का स्क्वायर करिए, क्योंकि ऑप्शन के अकॉर्डिंग छह वाले में नहीं मिलेगा। अब देखिएगा अगर इस प्रश्नों इस प्रश्न का सॉल्यूशन करें, क्योंकि यहाँ सम विषम दोनों हैं तो नंबर ऑफ जीरो निकलेंगे। नियम मैंने क्या बोला, कुछ देर के लिए आप ऐसा सोचिए कि सर स्क्वायर नहीं है, सीधे है एक गुने दो गुने तीन गुने चार गुने पांच दस तक मान कर चलिए कि स्क्वायर बिल्कुल भी नहीं है, स्क्वायर है ही नहीं, तो बताइए कैसे बनेगा। अगर स्क्वायर नहीं होता, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस गुना में रहता, तो अब क्या करते, दस बटे पांच करते, और दस बटे पांच करते तो आंसर क्या आता, दो, ये हमारा आंसर हो जाता है। लेकिन ये हमारा आंसर इसलिए नहीं हो जाता क्योंकि सर पावर भी तो है इसके ऊपर। तो एक नियम कहता है कि पहले कुछ देर के लिए पावर भूल जाइए, तो एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ दस तक है, दस में पाँच से भाग दिए, नंबर ऑफ जीरो दो। लेकिन अब ध्यान दीजिए कि पावर में कितना है, पावर में दो है, तो जितना संख्या पावर में रहे, यहाँ पावर नहीं लगाना है, उतना संख्या से अगर पावर में दो है तो उतना संख्या से उसमें गुना करिएगा, आपके प्रश्न का उत्तर चार होगा। समझिए मेरी बात, जितना पावर में रहेगा उसको पावर में नहीं रखना है, उतना संख्या को उसके साथ गुना कर देना है। जैसे अभी और एक दो सवाल आएगा, एक का क्यू, दो का क्यू, तीन का, सॉरी तीन हटा दिया, टाइपिंग बहुत मिस्टेक है, तीन का क्यू भी, क्योंकि एक सीरियल से होना चाहिए ना, एक का क्यू, दो का क्यू, तीन का क्यू, चार का क्यू, पांच का क्यू, दस तक का क्यू है, कोई बात नहीं। तो आप पहले कुछ देर के लिए भूल जाइए कि क्यू लगा हुआ है, सिर्फ बोलिए एक दो तीन चार पाँच छह दस तक गए, दस में पांच से भाग, नियम हमें पता है, पांच दूनी दस, दो बार में, दो बार में है ना। अब देखिए पावर कितना है, पावर सब जगह तीन है, जो पावर है उसको पावर नहीं रखिएगा, उसको संख्या में गुना कर दीजिएगा। तो दो गुने तीन करेंगे, नंबर ऑफ जीरो, शून्यों की संख्या कितनी हो जाएगी, छह हो जाएगी, जो पहले नंबर ऑप्शन। थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक है, मैनेज करके चलेंगे हम भी और आप भी, नहीं एक दो जगह मिस्टेक है, जैसे यहाँ तीन का क्यू भी होना चाहिए क्योंकि एक सीरियल से चल रहा है तो तीन को क्यों छोड़ेंगे, एक का स्क्वायर, दो का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर, चार का स्क्वायर, तीस तक के स्क्वायर में गुणनफल। पहले भूल जाइए कि स्क्वायर लगा ले, सीधे कहिए एक से तीस तक का गुणनफल है, तो नंबर ऑफ जीरो तीस बटे पांच करेंगे तो छह आएगा, और छह में लग रहा है तो छह बटे पांच करेंगे तो एक बार में लगेगा ना, पाँच एक कम पाँच, भले शेष एक बच जाए।
तो ये आपको जुटकर कितना आया, जुटकर आया छः एक सात। हमने सात कर दिया, लेकिन गुना करिए, जो पावर है, पावर में दो है तो पावर में दो नहीं करना, उस पावर को यहाँ पे गुना करना है। सात दूनी चौदह, नंबर ऑफ जीरो फोर्टीन, शून्यों की संख्या चौदह। आपका गणित बिल्कुल होगा मक्खन जैसा कि आप देख पा रहे हैं। बढ़े आगे चलो, यहाँ भी देखिए एक का क्यू, दो का क्यू, तीन का क्यू, तीस तक का क्यू। तो पहले तीस भागे पांच करिए, पहले भूल जाइए क्यू, फिर छह भागे पांच करिए, भागफल एक बार आएगा ना, छह और एक जुटकर कितना आएगा सात, और सात को जितना पावर है, तीन में पावर है तो सात गुने तीन करिएगा, नंबर ऑफ जीरो, शून्यों की संख्या इक्कीस हो जाएगी। ये हमारे प्रश्न का उत्तर। बढ़े आगे, कोई दिक्कत कोई परेशानी बिल्कुल नहीं। चलिए एक और सवाल, एक का स्क्वायर, दो का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर, चार का स्क्वायर, सौ तक का स्क्वायर। पहले स्क्वायर भूल जाइए, सीधे बोलिए सौ बटे पाँच बीस, बीस बटे पाँच चार, जुटकर आएगा चौबीस, और पावर में कितना है दो, जो पावर में है वो गुना में हो जाएगा, चौबीस दूनी अड़तालीस, नंबर ऑफ जीरो, शून्यों की संख्या फोर्टी एट होगी। क्या इतनी सी बात आपको बिल्कुल समझ में आ रहा है? गणित आपका मक्खन होगा। मैं कह रहा हूं, मैं इस टॉपिक के ऊपर, मतलब ये जो नंबर सिस्टम है, चार क्लास में आपको मैंने बहुत कुछ सिखाया होगा, ऐसे ऐसे मैं चालीस क्लास करवाने वाला हूँ सिर्फ नंबर सिस्टम के ऊपर। भले इसके लिए जितना समय लगे, बिल्कुल समय देंगे, और आप परीक्षा में अच्छे से पढ़ के जाइए, आपका गणित मक्खन होगा, ये मेरा वादा है। यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत कोई परेशानी? चलिए एक और सवाल है भाई, बहुत बढ़िया, एक का क्यू, दो का क्यू, तीन का क्यू, चार का क्यू, इसमें शून्यों की संख्या, तो पहले सौ तक जाना है, सौ बटे सौ बटे पाँच करेंगे बीस, फिर बीस बटे पाँच करेंगे पाँच एक बीस चार, इन दोनों को जोड़िए, जुट कर आएगा चौबीस। पावर में कितना है? पावर में तीन है, जो पावर में होता है वो यहाँ पे गुना हो जाएगा, चौबीस या बहत्तर, नंबर ऑफ जीरो, शून्यों की संख्या seventy two, seventy two is the right answer of this question. ठीक है, तो उम्मीद है कि आज की वीडियो, आज का क्लास बहुत शानदार रहा होगा। अब नहीं है ना, हाँ, और ये वीडियो बहुत बढ़िया है, लाइक और शेयर बिल्कुल बनता है ताकि अगला क्लास हम जल्दी से आपके लिए ला दें। और नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कुछ ना कुछ बोले, फीडबैक दे अपना कि सर अच्छा था, अगला टॉपिक क्या होगा, अगला कब लाओगे, जल्दी जल्दी से मैराथन करवा दो, जो आपको अपना फीडबैक अच्छा लगे वो आप दे सकते हैं। Okay, hello my dear students, number system का एक और वायरल ट्रिक हम आपके लिए लेकर आ चुके हैं और ये ट्रिक नंबर पांच है जिसमें हम बहुत ही शानदार टॉपिक करने वाले हैं। और ये थोड़ा सा एवरेज का झलक दिखाता है, औसत का झलक दिखाता है, लेकिन एक्चुअल में ये नंबर सिस्टम के सवाल है, संख्या पद्धति के सवाल है। देखिए एक वर्ड यूज हो रहा है क्रमागत। क्रमागत का मतलब होता है लगातार, जैसे इस तरह से, जैसे दो चार छह आठ, ये सभी एक दूसरे के से लगातार है, मतलब संख्याओं के बीच अंतर सेम है। या फिर एक तीन पांच सात, या फिर आप ऐसे भी कर सकते हो पांच दस पंद्रह बीस। जरूरी नहीं क्रमागत का मतलब दो ही का अंतर, जितना भी हो, लेकिन सबके बीच अंतर एक क्रम में होना चाहिए और एक समान होना चाहिए, उसी को हम लोग क्रमागत कहते हैं। और देखिए सवाल क्या कह रहा है, तीन क्रमागत सम संख्याओं का योग 24 है। अब ऐसी कौन सी तीन क्रमागत संख्या है? तो हम लोग पहले ऐसे बनाते थे कि सर पहली क्रमागत सम संख्या x है, उसका अगला x प्लस टू, क्योंकि सम संख्याओं, सम संख्या का बात कर रहे हैं तो एक x लेंगे तो अगली सम संख्या x प्लस टू हो जाएगा, ठीक है। जैसे अगर ये 10 है तो अगला कौन होगा, सम संख्या 12 होगा, तो दो जोड़ा जाता है ना। और तीसरी क्रमागत संख्या x प्लस फोर, मतलब इसमें दो जोड़ेंगे, और तीनों का योग 24 के बराबर है। फिर यहाँ से x का मान निकाला जाता है, फिर बड़ी छोटी, ये लंबी प्रक्रिया है डियर। आपको एक शॉर्ट मेथड बताते हैं, शॉर्ट MAGIC TRICK बताते हैं। तीन क्रमागत सम संख्याओं का योग 24 है और योग जब 24 दिया रहे तो आप एकदम शॉर्टकट में पहले क्या भागिए, औसत। औसत बराबर होता है संख्याओं का योग और बटे कुल संख्या। आपने पढ़ा होगा एवरेज कभी ना कभी, और नहीं पढ़ा होगा तो याद करिएगा, जैसे एवरेज में घुसिएगा ना औसत में, औसत बराबर फॉर्मूला होता है संख्याओं का योग्य बटे कुल संख्या। तो संख्याओं का योग तो दिया हुआ है 24 और बटे कुल संख्या कितनी संख्या है, तीन संख्या, तो 24 में तीन से भाग देंगे यानी औसत होता है 8। और याद रखिएगा जो औसत होगा डियर वो बिल्कुल बीच में रहेगा, और औसत 8 है तो 8 बीच में रहा, और क्रमागत है और सम संख्या, अब बीच में रहने का मतलब है तीन संख्या, तीन ही संख्या का चर्चा है, तो एक संख्या इसके आगे होगा और एक संख्या इसके पीछे। कहिए सर 9 क्यों नहीं दिए? अरे भाई क्रमागत सम संख्या का बात हो रहा है, तो 8 के बाद सम संख्या 10 और 8 से पहले सम संख्या 6, 10 8 18 18 6 24। आपसे क्या कह रहा है, ठीक बीच वाली हो तो गया भाई। ऐसे भी याद रखिएगा कि जो बीच वाला होता है वो औसत होता है। औसत क्या होता है, बीच वाला। जैसे मानकर चलिए 2 4 6 8 10 है, अगर आपसे कहे कि इसका औसत बताइए, कहिए सर क्रम में तो है, और क्रम में हो ना तो याद रखिएगा कि जब एक क्रम में हो, एक श्रेणी में हो, लगातार हो, तो ऐसी स्थिति में औसत जो होता है वो बीच वाला ही आपका औसत कहलाता है। डायरेक्ट बोल सकता है बिना किए। वैसे औसत का मान होता है सबको जोड़कर 5 है तो पांचों को जोड़कर 5 से भाग देंगे तब भी औसत निकलेगा। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं कि भाई यहाँ तो सीधे पूछा कि बीच वाली संख्या, ठीक है, बीच वाली सम संख्या, तो औसत कहिए और औसत को ही हम क्या कहते हैं, बीच वाला। याद रखिएगा हमेशा औसत का मतलब ही होता है बीच वाला। तो आंसर तो यही हो गया, लेकिन आपको एक्सप्लेन कर दे, चलिए ये बीच में है तो इसका अगला 10 होगा और इसका पिछला 6 होगा, 10 8 18 6 24 और 24 है। बिल्कुल उम्मीद है कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। अभी इसके ऊपर बहुत सारे सवाल करेंगे जो आपके प्रश्न को, आपके माइंड को बिल्कुल क्लियर कर देगा, आपके डाउट को बिल्कुल क्लियर कर देगा। ठीक है, मैंने कल वाले क्लास में बोला था, पिछले क्लास में, कि मैं इस टॉपिक के ऊपर लगभग सिर्फ नंबर सिस्टम के ऊपर 30-40 मैराथन क्लास लगवाने वाला हूं। सब में 8-8 10-10 सवाल होंगे और हर, हर क्लास जो है वो एक ट्रिक को लेकर आएंगे हम हर क्लास में। चलिए पांच कर्मा, ये क्वेश्चन नंबर 2 है, सॉरी, पांच क्रमागत सम संख्याओं का योग 80 है तो सबसे छोटी। तो देखिए हमको दिया हुआ है, आइए करते हैं सॉल्यूशन। पांच क्रमागत सम संख्या का बात करें, उसका योग 80 है, तो औसत कैसे निकलता है, संख्याओं का योग बटे कुल संख्या, तो 80 बटे 5 करेंगे तो औसत निकलेगा। आप औसत कहिए।
आप औसत कहिए और औसत को ही कहा जाता है बीच वाला। तो बीच वाली संख्या कैसे निकल, निकाली जाती है? जब एक क्रमागत हो, क्रमागत का मतलब लगातार, मतलब इसके अगला फिर अगला, मतलब मतलब सम है तो सम के हिसाब से, विषम है तो विषम। तो औसत बराबर संख्याओं का योग 80 और पांच संख्या है तो पांच से डिवाइड दीजिए 16। तो भाई 16 हो गया बीस में बीच वाला, 16 क्या हो गया डियर, बीच वाला। और पांच संख्या है ना तो दो ठो इसके अगला और दो ठो इसके पिछला, तो 16 के बाद 18 और 20 होता है, 16 से पहले 14 और 12 होता है। एकदम सिंपल देखिए, आप इस पांचों को जोड़कर देख लीजिए, एकदम 80 आएगा। हम बिना जोड़े गारंटी के साथ कह रहे हैं। कह रहा है सबसे छोटी सम संख्या, सबसे छोटी बोल रहा है तो 12 को टिक मारेंगे, सबसे बड़ी बोल देता तो 20, 20 18 38 6 44 10 54 4 58 10 68 2 70 10 80, जोड़ कर देख लीजिए। सबसे छोटी बोल रहा है तो सबसे छोटा आपको क्या दिखा, 12 दिखा यहां से। बीच वाला तो दिख ही रहा है, और बीच वाला होने का मतलब 5 है, तो दूगो अगला दूगो पिछला, तब ना ये बीच में होगा भाई, दैट्स ऑल। और हमेशा याद रखिए औसत का मतलब ही होता है बीच वाला, इसलिए मैंने औसत भी लिखा है, ब्रैकेट में बीच वाला भी लिखा है। इतनी सी बात समझ में आ रही है आप सभी को? आपके गणित को इसमें थोड़ा सा झलक एवरेज का भी है, लेकिन ये मत सोच लेना कि ये एवरेज का चैप्टर है, ये आप अभी हमसे नंबर सिस्टम पढ़ रहे हो, पांचवी क्लास है ये। आप वीडियो सेक्शन में जाइए हमारे यूट्यूब चैनल पर, और पांचवी क्लास है, लाइव सेक्शन में नहीं दिखेगा ये, ये वीडियो सेक्शन में छोटे-छोटे क्लिप्स हैं ये आपके लिए, ठीक है, जो आपके माइंड को एकदम स्थिर करेगा, एकदम कंट्रोल करके रखेगा और आपके गणित को मक्खन बनाएगा। पांच क्रमागत सम संख्याओं का औसत 250 है, तो योग्य 250 है, तो आप क्या करेंगे, औसत कहिए या फिर बीच वाली संख्या, मैंने अभी अभी बोल दिया है, बीच वाली संख्या कहिए या फिर औसत कहिए, दोनों एक ही चीज है डियर। और बीच वाली संख्या है और औसत निकालना है तो संख्याओं का योग्य और बटे कुल संख्या पांच है, तो पचास पचे ढाई सौ, तो बीच वाला पचास हो जाएगा। तो बीच वाला पचास होने का मतलब है, बीच वाला पचास होने का मतलब है पांच क्रमागत है ना, तो एक तो बीच में हो गया, तो दो अगला, पचास के बाद सम संख्या बावन, बावन के बाद चौवन, पचास से पहले अड़तालीस, अड़तालीस से पहले छियालीस, ठीक है। आपसे क्या पूछ रहा है कि सबसे बड़ी सम संख्या क्या होगा, सबसे बड़ी सम संख्या चौवन है, सबसे छोटी बोलता छियालीस, बीच वाला या औसत बोलता तो पचास। फिलहाल औसत पूछा है नहीं, तो हम 54 को आंसर लगाएंगे, D is the correct answer. कैसा लग रहा है? आपके गणित को मक्खन बनाने की जिम्मेदारी हमारे साथ, हमारे ऊपर है। एक और मैं आपको सजेशन करूंगा कि आप हमारा फाउंडेशन बैच जरूर लीजिएगा, जो इसी महीने में 25 तारीख से शुरू हो रहा है, फाउंडेशन 2.0। और आर के रुद्रा सर जीके जीएस का बैच भी लेकर आ रहे हैं एप्लीकेशन पर बहुत जल्द। ये फाउंडेशन 2.0 में अभी एडमिशन जारी है और एकदम न्यू एंड फ्रेश, मैंने इसके अंदर अभी डेमो भी नहीं पढ़ा, इस महीने के अंतिम में इस बैच की शुरुआत होगी, एडमिशन चल रहा है, तो आप ये बैच जरूर लीजिए। एप्लीकेशन आपको पता ही होगा, हमारा जो एप्लीकेशन है वो है DREAM ठीक है, DREAM Classes Official, क्या है भाई, DREAM Classes Official, जो आपको प्ले स्टोर पर, ठीक है, मैं शॉर्ट में लिख देता हूँ ड्री C O DREAM CLASSES OFFICIAL, ठीक है, जो आपको प्ले स्टोर पर उपलब्ध है, सर्च करिए या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप लिंक मिलेगा आपको, ठीक है। तीन क्रमागत विषम संख्याओं का, इस बार देखिए विषम की बात हो चुकी है, कोई बात नहीं। तीन क्रमागत विषम संख्याओं का योग इक्यावन है। आपको बीच वाली संख्या चाहिए तो आप ऐसे कर सकते हो इक्यावन, ठीक है। आइए थोड़ा सा हम समय इसलिए ले रहे हैं, लिख कर बता रहे हैं। बीच वाली संख्या, अगर बीच वाली संख्या कहे या औसत कहे, दोनों एक ही चीज बात है। तो औसत बराबर संख्या संख्याओं का योग बटे तीन संख्या है, तो भाई बीच में आपको मिल गया सत्रह, तो बीच में सत्रह मिल गया और तीन संख्या है तो सत्रह के बाद उन्नीस, क्यों? क्योंकि विषम है तो सत्रह के बाद तो अठारह सम हो जाएगा, और सत्रह से पहले सोलह नहीं पंद्रह, क्यों? क्योंकि विषम संख्या की बात हो रही है। तो ठीक बीच वाले लीजिए, बीच वाली आंसर तो यही हो गया डियर, आंसर तो हमारा यही हो गया, इतना जाने का जरूरत नहीं। लेकिन एक चीज चलो कि अगला और पिछला भी देख लिए, अगर पूछता कि अगली सम संख्या या फिर बड़ा पूछता इसी सवाल में तो उन्नीस, छोटा पूछता तो पंद्रह, और आपसे पूछा है बीच वाला, आप देख सकते हो ये बीच में है। वैसे भी बीच वाला निकालने के लिए औसत निकालना होता है, संख्याओं का योग बटे कुल संख्या, एकदम मक्खन की तरह। समझ में आ रहा है सबको? जिन्होंने हमारे एप्लीकेशन को नहीं इंस्टॉल किया है वो कर लीजिए, उसके ऊपर एक बहुत ही ऐसा बैच आने वाला है जो जिसको जिसकी फीस देखकर सभी विद्यार्थी खुश हो जाएंगे और कहेंगे इतना कम प्राइस में इतना बेहतर क्लास, जुड़ना तो बनता है डियर, ठीक है। पांच क्रमागत विषम संख्याओं का योग 145 है। सवाल क्या पूछेगा बाद में देखेंगे, पहले हम बीच वाली संख्या निकाल ले। अच्छा छोटी विषम संख्या पूछ रहा है तो आप बीच वाली कैसे निकालेंगे, क्योंकि योग्य दिया हुआ है ना, बीच वाली संख्या, बीच वाली संख्या मतलब औसत। तो पांच क्रमागत विषम संख्याओं का योग 145 है, तो 145 बटे पांच करेंगे तो उनतीस पचे पैंतालीस से यानी 29, तो 29 हो गया बीच वाली संख्या। और आपसे पांच संख्या का बोल रहा है ना, विषम बोल रहा है, पांच कर्म, तो ये भी विषम है। तो उनतीस के बाद सॉरी तीस नहीं, तीस तो समझ, इकतीस, और इकतीस के बाद तैतीस, क्योंकि दो अगला दो पिछला, उनतीस से पहले सत्ताईस, सत्ताईस से पहले पच्चीस, ठीक है। दो ठो अगली संख्या, दो ठो पिछली संख्या, तो आपसे क्या रहा है, सबसे छोटी, सबसे छोटी विषम संख्या, सबसे छोटी विषम संख्या जो होगा वो 25 होगा, और ये 25 आपको बी नंबर ऑप्शन में आता है। 25 क्या है, बी नंबर में। हम आगे बढ़े, आपको Helpline के लिए ऊपर नंबर दे दिया गया है। मान लीजिए आपको कोई बैच लेना है और आपको जानकारी चाहिए तो इस नंबर पे आप व्हाट्सअप कर सकते हैं, हमारी टीम आपको व्हाट्सअप के माध्यम से पूरी जानकारी दे देगी। कॉल भी कर सकते हैं, हो सकता है कॉल का शेड्यूल बिजी रहे तो थोड़ी टीम बिजी रहे, लेकिन मैसेज करिएगा व्हाट्सअप पे तो हम आपको बिल्कुल रिप्लाई देंगे, हमारी टीम बिल्कुल रिप्लाई देगी। आइए सवाल क्या कह रहा है डियर, सवाल है कि भाई पांच क्रमागत विषम संख्याओं का योग पचपन है। पहले आप बीच वाली संख्या निकालिए। बीच वाली कैसे निकाली जाती है? संख्याओं का योग पचपन है और ये पांच संख्या का है, तो ग्यारह पचे पचपन, ग्यारह हो गया बीच वाला। तो कह रहा है सबसे बड़ी विषम संख्या, देखिए ग्यारह हो गया बीच वाला, सिंपल बात है, और पांच विषम संख्या है तो दो ठो अगला दो ठो पिछला, क्योंकि ये बीच में आता है तो पांच संख्या है ना, तो ग्यारह के बाद विषम संख्या तेरह, तेरह के बाद पंद्रह, ग्यारह से पहले नौ, नौ से पहले सात, क्योंकि सम सभी विषम होना चाहिए। आपसे कह रहा है सबसे छोटा पूछता तो सात, लेकिन सबसे बड़ी विषम संख्या पूछ रहा है तो सबसे बड़ी बड़ी विषम संख्या जो है वो आपको पंद्रह जो तीन नंबर ऑप्शन में उपलब्ध है। आई बात समझ में? एकदम गणित मक्खन, एकदम मक्खन, बिल्कुल आगे बढ़े, इतनी सी बात आपके समझ में आ रही है। चलो भाई आगे बढ़ते हैं। चार क्रमागत सम संख्याओं का योग छत्तीस है, योग छत्तीस है, ठीक है ना। पहले क्या करेंगे, बीच वाली संख्या आप ऐसे भी निकाल सकते हो कि सर छत्तीस बटे चार करेंगे तो आपको नौ जो मिलेगा वो बीच वाली संख्या मिलेगी, बीच वाली संख्या, बीच वाली संख्या। सवाल क्या कह रहा है, चार क्रमागत सम संख्याओं का योग छत्तीस है, तो छत्तीस में चार से भाग देंगे तो नौ हो जाएगा बीच वाली संख्या। लेकिन अब समझने की बात है कि सर ये बीच में है, लेकिन क्या एक सम संख्या है ना, तो ये बीच में तो रहेगा लेकिन काउंटिंग में नहीं आएगा। ये बात यहां तक अभी तक हमने नहीं सीखा था, छह सवाल में अभी सीखेंगे। चार क्रमागत सम संख्याओं का योग छत्तीस है, तो बीच वाली निकालने के लिए क्या बोले थे, योग्य बटे कुल संख्या, चार संख्या, छत्तीस बटे चार करेंगे नौ, नौ भले ही औसत है लेकिन क्या ये एक सम संख्या है? नहीं, लेकिन चर्चा हो रहा है चार क्रमागत सम संख्या, तो चार बोल रहा है तो दो ठो अगला दो ठो पिछला, तो नौ के बाद दस और दस के बाद बारह, नौ से पहले आठ और आठ से पहले छह। अब एक और सवाल कि सर ये पांच कैसे हो गया? चार क्रमागत सम संख्याओं का योग छत्तीस है तो औसत जो होगा वो छत्तीस बटे चार करेंगे नौ, ये नौ बीच वाला कह लीजिए और औसत कह लीजिए। और कहीं ऐसा नहीं कहा गया है कि सम संख्याओं का औसत विषम नहीं हो सकता, विषम का सम हो सकता है, लेकिन वो काउंटिंग में नहीं आएगा। विषम नौ है, नौ औसत है, बीच में रखें, और चार बोल, और अगर ये अगर ये काउंट भी हो जाता तो फिर तीन किधर बैठाते, एक इधर दो उधर, या दो दो इधर एक इधर, एडजस्ट करने में। इसलिए क्वेश्चन सोच समझ के बनाया जाता है कि औसत बीच में आ गया और चार बोला गया तो दो गो अगला दो गो पिछला। क्या पूछ रहा है जी, सबसे तीसरी संख्या, क्या कह रहा है, तीसरी संख्या ज्ञात करें। तीसरी संख्या नहीं, तीसरी सम संख्या पूछ रहा होगा। छह आठ और दस, ये तीसरी है जी, वो तो काउंटिंग में ही नहीं आया, वो तो वो भले औसत हुआ पर वो काउंटिंग में नहीं आएगा, आंसर हो जाएगा दस।
और आप देख सकते हैं कि आंसर आपको दस मिले। लेवल है क्वेश्चन में, आप देख लीजिए, आपको इस तरह के प्रश्न बहुत कम देखने को मिला होगा और मैं, मैं जो अद्भुत ट्रिक दे रहा हूं वो आपके लिए बहुत रामबाण साबित होगा। अगला प्रश्न, क्या क्रमागत सम संख्याओं को योग 102 है, छह संख्या है ना, तो आप पहले क्या कर लो, बीच वाला निकाल लो, यानी औसत बीच संख्या निकाल लीजिए, बीच वाला। तो बीच वाला कैसे निकलता है, संख्याओं का योग, और कितनी छह है ना, छह का सत्रह हो जाएगा बीच में, तो आपको देखिए सत्रह हो जाएगा बीच में, और यही सत्रह जो है वो आपका औसत का काम करेगा, बीच वाला ही औसत कहलाता है। और देखिए छह क्रमागत सम संख्या, कहेंगे सर ये तो विषम है, कोई बात नहीं है, ये बीच में आएगा, भले काउंटिंग नहीं होगा। तो छह संख्या बोल रहा है तो तीन को अगला लिखिए, तीन को पिछला, और वैसे भी काउंट हो जाता फिर गड़बड़ ना हो जाता, पांच ही बचता ना, इधर दो रखते कि इधर तीन रखते, बीच में कोई नहीं रह पाता। तो सत्रह के बाद अठारह बीस बाईस, क्यों? क्योंकि सम संख्या क्या, छह से पहले सोलह चौदह बारह, ठीक है। अब आपसे क्या पूछ रहा है भाई, तो सबसे छोटी संख्या, सबसे छोटी बारह होगा जो डी नंबर ऑप्शन में। क्लियर है एकदम, बढ़े आगे, पक्का लॉक करें। चलो, चार क्रमागत विषम संख्याओं का योग बहत्तर है, चार क्रमागत विषम संख्याओं का योग बहत्तर है। विषम की बात हो रही है तो आप पहले बीच वाला निकालिए, बहत्तर है, बहत्तर में चार संख्या का बोल रहा है तो बीच वाला अठारह तो है। देखिए याद रखिएगा, विषम संख्याओं का औसत सम हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं, सम संख्याओं का औसत विषम हो सकता है, लेकिन सम संख्या सम ही रहेगा, विषम संख्या विषम ही रहेगा। चार क्रमागत विषम संख्या, इसका औसत सम आया हो सकता है, और चार बोल रहा है तो दो को अगला दो को पिछला। चार क्या कह रहा है, क्रमागत विषम संख्या, अठारह के बाद विषम संख्या उन्नीस, उन्नीस के बाद इक्कीस, अठारह से पहले सत्रह, सत्रह से पहले पंद्रह। तो आपसे कह रहा है कि सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करे, सबसे बड़ी संख्या जो होगा वो ट्वेंटी वन होगा, जो डी नंबर ऑप्शन में, ठीक है। सबसे बड़ी संख्या क्या होगा, ट्वेंटी वन होगा, जो डी नंबर में आया है। आई बात समझ में? एकदम गणित मक्खन हो रहा है, बताएं सभी लोग, गणित मक्खन हो रहा है डियर, हाँ या ना में उत्तर दीजिए। बढ़े आगे, अगला चलिए, छह क्रमागत विषम संख्याओं का योग 180 है। पहले तो आप बीच वाला निकालिए, ठीक है। क्या कह रहा है सवाल भाई, छह क्रमागत विषम संख्याओं का योग अस्सी है, तो आप पहले बीच वाला निकालिए, बीच वाला को ही औसत कहते हैं। तो 180 और छह संख्या है तो 30 बार में, तो बीच में 30 आएगा, और क्योंकि विषम का चर्चा हुआ है तो छह है, क्योंकि 30 सम संख्या है तो तीन, तीन को आगे तीन को पीछे। छह क्रमागत विषम संख्याओं का योग अस्सी है, एक सौ अस्सी में छह से भाग दिए तीस, और छह संख्या है ना, तो क्योंकि विषम है तो अगला इकतीस, तैतीस, पैंतीस, उनतीस, सत्ताईस, पच्चीस, ठीक है ना। आपसे क्या पूछ रहा है भाई, चौथी संख्या ज्ञात करिए, पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी। ये कैसी संख्या है भाई, चौथी संख्या जो थर्टी वन पे जाके रुकेगी, पहला नंबर। क्लियर है एकदम एकदम गणित को मक्खन समझकर चलिए, ठीक है। क्या करेंगे भाई, गणित को मक्खन समझ के चलेंगे। आप देख पा रहे हो, आपको एकदम डेमो दे रहे हैं बेहतर बेहतर क्वेश्चन। चलिए सॉल्व करिए। सवाल कह रहा है तीन क्रमागत संख्याओं का गुणनफल कितना होगा जिनका योग्य जिनका योगफल पंद्रह हो। तीन तो ऐसी क्रमागत संख्या ढूंढिए जिनको गुना करने पर पंद्रह आए और जोड़ने पर, सॉरी जोड़ने पर पंद्रह आए और गुना करने पर बताना है आपको। तीन को ऐसी संख्या बताइए जिनका योगफल पंद्रह होना चाहिए। अब बाई ऑप्शन से तो होगा नहीं, आइए पहले देखिए दो तीन चार लीजिए, तो दो तीन दो तीन दो पाँच चार नौ, ये तो नहीं हुआ। तीन चार पाँच लीजिए, चार तीन सात सात पाँच बारह, ये भी नहीं हुआ। चार पाँच छः लीजिए, हाँ ये हो गया। चार पाँच चार पाँच नौ छः, हाँ हो गया। संख्या कौन सी हो सकती है जो पॉसिबल है, संख्या रखिए चार कौमा पाँच कौमा छः, इनका योग्य करिएगा तो पाँच चार नौ छः पंद्रह, और इनका गुणनफल करिएगा, थोड़ा सा सवाल घुमा के पूछा है लेकिन नॉर्मल है ये, चार गुने पाँच गुने छः करिएगा तो चार पचे बीस, बीस छः एक सौ बीस हो गया। गणित एक बार फिर से मक्खन है, बिल्कुल है। इस नंबर पर कोई भी दिक्कत हो बैच परचेज करने में, जैसे अभी हमारा जो है ना, अभी एक बैच बहुत ट्रेंडिंग में है और नया बैच है, और आप अगर उसको ज्वाइन करते हैं, नाम सुना होगा आपने, बहुत चर्चा सुनी होगी अपने बैच की, फाउंडेशन 2.0, ये आने वाली सभी परीक्षाओं का रामबाण होने वाला है। मैथ रीजनिंग का ये बैच है और इसी महीना के अंत में इस बैच की शुरुआत होगी। अभी तो एडमिशन ही चल रहा है, तो इस बैच का एडमिशन फटाफट ले लीजिए, ठीक है। और ये बहुत ही सुनहरा अवसर है इस बैच में जुड़ने का। हमारे application Dream Classes official, Dream Classes official DCO पर जाइए, DREAM Classes Official पर जाइए, जो प्ले स्टोर पर और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, और यहाँ पर जाके आप बैच ले लीजिए। ये Helpline के लिए हो गया कि कोई भी आपको Helpline चाहिए यहाँ पे आप इस नंबर पे कॉल व्हाट्सअप कर सकते हैं। उम्मीद है कि आज की वीडियो एक बार फिर से बहुत शानदार रही होगी। मिलते हैं नेक्स्ट ट्रिक में, ओके।